हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से Astroguru चैनल पर। मैं आप सभी के लिए आज लेकर आया हूं weekly horoscope यानी साप्ताहिक राशिफल, और आज कवर करूंगा 8 से 14 जुलाई तक के सप्ताह को। दिन प्रतिदिन आपके लिए कैसा रहेगा, इस पर Tarot की क्या गाइडेंस है, यही आज मैं कवर करूंगा। इस reading के लिए सभी राशियों हेतु टाइम स्टैम्प्स को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन दोनों जगह पोस्ट कर दिया गया है ताकि आपको सुविधा हो जाए। अपनी राशि की reading पर डायरेक्टली पहुंचने के लिए टाइम स्टैम्प के ऊपर क्लिक कर दीजिए, वीडियो आगे चला जाएगा और आप डायरेक्टली अपनी राशि की reading पर पहुंच जाएंगे। मुझसे आज जो पहली बार जुड़े हैं, जो लोग पहली बार जुड़े हैं, उनका मैं Astroguru चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन को भी प्रेस करिए, क्योंकि जब आप बेल आइकन प्रेस करते हैं तो नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल फ़ोन पर आनी शुरू हो जाती है। और मेरे रेगुलर व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स, आप सभी के सहयोग और प्यार के लिए बहुत बहुत आभार। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि मैं एक प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर, एक प्रोफेशनल Tarot रीडर भी हूं। तो आपकी स्क्रीन पर ये नंबर जो आ रहा है, इसके ऊपर आप संपर्क कर सकते हैं अगर आपको अपने लिए एक पर्सनल Tarot reading सेशन चाहिए या अपनी कुंडली आप मुझे दिखाना चाहते हैं। ये व्हाट्सअप नंबर है, तो इस पर कॉल नहीं करना है, इस पर मैसेज करना है। मैसेज के थ्रू सारी इन्फॉर्मेशन मेरी टीम मेंबर आपको प्रोवाइड करेगी और आपकी हेल्प करेगी मेरे साथ आपके सेशन को बुक करने में। तो चलिए आज की reading को शुरू करते हैं और आपकी राशियों में मिलते हैं। हेलो मेष राशि, आप सबका स्वागत है। मेष एरीज, आपके लिए 8 जुलाई का जो दिन है अच्छा रहेगा। एक सुखद समाचार प्राप्त हो जाए इसकी पॉसिबिलिटी, कोई प्रतीक्षित इन्फॉर्मेशन, किसी खबर का, किसी जानकारी का आप वेट कर रहे थे, वो जानकारी आपको मिल जाए इसकी पॉसिबिलिटी भी बन रही है। इस दिन रिलेशन, चाहे जिस लेवल के रिलेशन हो, उसमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट होने की पॉसिबिलिटी है। कहीं घूमने टहलने का प्लान बन सकता है या जा सकते हैं। अदरवाइज़ आप अपने टारगेट्स को लेकर जो कुछ करना चाहते हैं उसमें बढ़त आपको मिले इसकी भी संभावना बनी है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी मामलों में इस दिन आपके लिए 80% का सपोर्ट सिस्टम बना हुआ है। 9 जुलाई का जो दिन है कहता है कि आप थोड़ा कंजूस रहेंगे, अपनी भावनाओं को व्यक्त करने में भी थोड़ा संकोच कर सकते हैं और कई ऐसे सिचुएशंस हो सकते हैं जहां आप हेजिटेट हो जाएं कोई काम करने को लेकर के। ये सारी जो हेजिटेशन है, संकोच है, ये बिना वजह रहेगी। एक इनसिक्योर फीलिंग, वो भी बिना वजह, बेसलेस। इन बेसलेस फीलिंग से आपको ऊपर उठने की ज़रूरत पड़ेगी। अपने आप को मजबूत करिए, अपने आप को इन्हेंस करिए और अपने आप को उठाइए। अगर आप स्वयं पर थोड़ा कार्य करते हैं तो स्वयं को ग्रो अप करने में सफल हो जाएंगे।
अगर नहीं करते हैं तो कोई नुकसान इस दिन नहीं होने वाला। 40% का सपोर्ट इस दिन बना हुआ है लाइफ के सभी एस्पेक्ट्स पर, और ये दिन आपको बिल्कुल भी नकारात्मकता में नहीं लाएगा। लेकिन अगर आप अपने को थोड़ा उठा ले जाते हैं तो ये सपोर्ट सिस्टम 40% से 80% पे शिफ्ट हो जाएगा और कई सारे आपके काम बन जाएंगे। लेकिन अगर हेजिटेशन की वजह से, संकोच की वजह से आप पीछे रह जाते हैं या किसी कार्य को नहीं करते तो बाद में वो हो जाएगा, कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। 10 जुलाई का दिन आपके यश में वृद्धि को दिखाता है। व्यापारिक, आर्थिक या जॉब से रिलेटेड मामलों में सफलतादायक स्थिति की ओर बढ़ने की सिचुएशन को दिखाता है। आप अपने विरोधियों, अपने शत्रुओं की उम्मीदों से ज़्यादा बेहतर कार्य कर पाएँ, सफल हो पाएँ, इसकी पॉसिबिलिटी भी दिखाता है। कुछ एक मामलों में दूसरों को मैनिपुलेट करके अपने कार्य निकाल ले जाएं, इसकी भी पॉसिबिलिटीज़ को दिखाता है। काम को करने के लिए, अपनी इमेज, सोशल वैल्यूज़ को इम्प्रूव करने के लिए जो भी प्रयास करेंगे उसमें आपको इस दिन सफलता मिलेगी। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी मामलों में 100% का सपोर्ट बनाता है। इलेवेंथ जुलाई का जो दिन है, ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज़ आपको इस दिन मिल सकती हैं। आपके मन में किसी भी बात को लेकर कोई भी भ्रामक स्थिति बनी थी तो उससे ओवरकम कर जाएं और एक पॉइंट पर आपका माइंड फोकस हो जाए, इसकी पॉसिबिलिटी भी बनी है। किसी गहरे गंभीर मामले को या सब्जेक्ट को मैनेज करना, सीखना इस दिन हो सकता है। आप सोफिस्टिकेटेड पर्सन बने रहेंगे। अच्छाई और बुराई में से अच्छाई का साथ देंगे, नकारात्मकता की ओर आकृष्ट नहीं होंगे। चीज़ें पॉजिटिव और स्पिरिचुअल दृष्टिकोण से भी ये दिन पॉजिटिव बना है। 100% का सपोर्ट इस दिन भी आपको जीवन के सभी क्षेत्रों में मिलेगा। 12 जुलाई का दिन ट्रायंगुलर सिचुएशंस को आपके फेवर में लाता है। वाद विवाद में आपके विजय होने की पॉसिबिलिटी, विरोधियों के ऊपर आपका भारी पड़ना ये भी दिखाता है। साथ साथ आपके मन में किसी तरह की प्लानिंग की पॉसिबिलिटी है, जिस प्लानिंग के तहत थोड़ा समय लगेगा, लेकिन आप एक प्लान बनाएंगे कि मैं फला चीज़ को अचीव करूं या उस टारगेट को हासिल करूं, तो वो जो समय लगना है वो निहितार्थ है और उससे कोई नुकसान होने वाला नहीं है। अदरवाइज़ चीज़ें अच्छी, पॉजिटिव, कार्य क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी, संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी। ये दिन आपके लिए 70% का सपोर्ट बनाएगा लाइफ के सभी एस्पेक्ट पर। थर्टीन्थ जुलाई का जो दिन है, शेयरिंग केयरिंग का दिन है। आपके जो भी आपने संचय करा है, जो भी आपका कलेक्टिवनेस है या आपके अचीवमेंट्स हैं, उस पर कोई खतरा नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं। दूसरा, आप लोगों की, अपनों की केयर करेंगे, बदले में उनसे भी आपको केयर मिले, इसकी भी पॉसिबिलिटीज़ बनी हुई हैं। ये दिन आपको कुछ पुरानी यादों में भी ले जा सकता है। पुरानी यादें अच्छी हैं, कोई बुरी यादें नहीं हैं।
हमारे जीवन में जो पास्ट में बीता हमारा, वो चाहे अच्छा था चाहे बुरा, आज की दृष्टि से देखें तो ठीक है। कहते हैं ना कि जो हुआ अच्छा हुआ, जो होगा अच्छा होगा, ये एक मोटिवेशनल लाइन है। कई बार लोग कहते हैं कि गीता में लिखा है जो हुआ अच्छा हुआ, जो होगा अच्छा होगा, जो हो रहा है अच्छा हो रहा है। नहीं, ऐसा नहीं लिखा। <laughs> इन शब्दों में तो नहीं लिखा, उसका मर्म ऐसा ज़रूर हो सकता है, यानी कि वो एक अब मोटिवेशनल लाइन है। तो यहाँ पर जो पास्ट में बीत गया, उस बीते हुए की प्रेजेंट से कंपैरिजन मत करिएगा, तुलनात्मक अध्ययन नहीं करना। अगर पास्ट बुरा था तो नहीं करना, अच्छा था तो भी नहीं करना, वर्तमान अच्छा है तो भी तुलना नहीं करनी, वर्तमान बुरा है तो भी नहीं करनी। अच्छा बुरा किसी भी कंडीशन में तुलना हमेशा, कंपैरिजन हमेशा कष्ट देगा, दुख देगा, इसको याद रखिएगा। बाकी ये दिन 60% का सपोर्ट देता है लाइफ के सभी एस्पेक्ट्स पर। 14 जुलाई का दिन कहता है कि आप आगे बढ़ेंगे, सफलता अर्जित करने की कोशिश करेंगे और अर्जित कर लेंगे। यही इस दिन का सार है। अब आगे नहीं बढ़ें तो सफलता भी नहीं मिलेगी, यानी आपको कर्म करना पड़ेगा। दूसरी चीज़, जब आप अपने कर्मों पर लगेंगे, कार्य करेंगे, तो लोग आपको अप्रिशिएट करेंगे, एडमायर करेंगे, आपकी वाहवाही हो सकती है, लोग आपको फॉलो भी कर सकते हैं। किसी स्पेसिफिक मामले को अचीव करने की कोशिश करेंगे, हो जाएगा। Relation, education, social image, business, property, job, सभी मामलों में ये दिन 60% का पॉजिटिव सपोर्ट बनाता है। और ये पॉजिटिव सपोर्ट इस तरह का है जिसमें कोई नेगेटिविटी इन्वॉल्व नहीं है। तो 100% श्योर शॉट सफलता आपको इस दिन मिले, इसकी संभावना दिख रही है। तो मेष राशि, यह था आपका राशिफल 8 से 14 जुलाई तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। बाय बाय। हेलो वृषभ राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। वृषभ यानी टॉरस। टॉरस आपके लिए 8 जुलाई का दिन, मन आपका थोड़ा सा नाराज, रूखा, रूड कुछ भी हो सकता है। आपके मन में जो चल रहा है वो रिफ्लेक्ट मत करिए, दूसरों को पता मत चलने दीजिए। इसका ध्यान रखेंगे तो लोगों से काम करवाना, काम निकलवाना थोड़ा आसान हो जाएगा। इसके अलावा आप जिन कार्यों में लगेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। किसी टारगेट को अचीव करने की कोशिश करते हैं तो उसमें भी आपको सफलता मिलेगी। ऑफिस में सीनियर एम्प्लॉय या बॉस का सपोर्ट आपको मिल जाए, इसकी भी पॉसिबिलिटी बनी हुई है। ये दिन आपको उत्तरोत्तर ग्रो करने में मदद करेगा, समझदारी पूर्वक निर्णय लेने में भी मदद करेगा।
इस दिन आपके प्रेम संबंधों में 30% का सपोर्ट रहेगा, क्योंकि आप अपने पार्टनर को कंट्रोल करने की बिना वजह की कोशिश कर सकते हैं। नहीं करेंगे अगर तो सपोर्ट सिस्टम बढ़ेगा, अदरवाइज लाइफ के दूसरे एस्पेक्ट्स में ये दिन आपको 100% का सपोर्ट कर रहा है। 9 जुलाई का दिन कहता है मन उद्विग्न रहेगा, अजीब सी फीलिंग्स रहेंगी, आपको लगेगा मेरे विरुद्ध षड्यंत्र रचा जा रहा है, मेरे विरुद्ध सारी दुनिया हो गई है, ऐसा लगेगा। ये लगना सिर्फ आपके दिमाग में चल रहा होगा, मेरी योजना खराब है, ये आपके दिमाग में चल रहा होगा। आज पता नहीं किसका मुंह देख के उठ गए, ये भी आपके दिमाग में चल रहा है। आज सब गड़बड़ हो रहा है, ये आपके दिमाग में चल रहा है। ये दिन आपको 90% पॉजिटिव सपोर्ट देता है लाइफ के सभी एस्पेक्ट्स में। अगर आप अपने मन की नकारात्मकता को जरा सा मैनेज कर लें और पॉजिटिविटी की ओर मुड़ जाएं तो 90% आप इस दिन को मैनेज कर पाएंगे, यूज कर पाएंगे। अदरवाइज सब कुछ पॉजिटिव होने के बाद खाली हाथ रह जाएंगे, इसको याद रखिएगा। 10 जुलाई का दिन कहता है कि आर्थिक मामलों में एक पेशोपेश एक समस्या का सामना करना पड़ सकता है। 11 जुलाई है वो, तो 10 जुलाई को उस समस्या के आते ही अचानक घबरा कर कोई निर्णय नहीं लेना, अचानक घबरा कर डर कर उधार नहीं लेना, अचानक घबरा के डर के पैसों का अनायास इस्तेमाल नहीं करना। ठीक, समस्या जो भी होगी उसका सॉल्यूशन बगल में होगा। वो एक कहावत सुनिए ना, गांव बगल में छोरा गांव में ढिंढोरा, तो ये वो वाली समस्या होगी। जैसे किसी किसी मूवीज़ में देखिए ना, <clears throat> जिसको पुलिस, पूरे शहर की पुलिस खोज रही होती है, वो पुलिस के हेडक्वार्टर में छिपा हुआ है। अब पुलिस अपने हेडक्वार्टर में तो खोजेगी नहीं, तो पूरे शहर में खोज रही। तो ये वो वाला मामला है, आपके बगल में ही समस्या का समाधान होगा, लेकिन अगर आप ऑब्जर्व नहीं करेंगे, दृष्टि नहीं देंगे, ध्यान नहीं देंगे, तो वो पकड़ नहीं पाएंगे कि प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बगल में है। इनके अलावा बाकी सभी चीज़ों में जो भी है आपके डेली रूटीन, रिलेशन, लाइफ का अदर अदर एस्पेक्ट्स, ये दिन आपको 50-50 पॉजिटिव नेगेटिव दोनों सपोर्ट दे रहा है। तो 10 तारीख को आपको मैंने निर्णय लेने से रोका था, 11 तारीख को चाहें तो निर्णय ले सकते हैं, वैसे उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो जो पैनिक सिचुएशन थी वो एक ही दिन में ख़त्म हो जाएगी। 11 तारीख कहता है कि आर्थिक मामलों में किसी भी समस्या का सामना इस दिन नहीं करना पड़ेगा, और अगर कोई समस्या चल रही थी पिछले कुछ समय से या नई आई तो बहुत ईजिली आप उसको मैनेज कर ले जाएंगे। साथ ही साथ डुअल सिचुएशंस को साइमल्टेनियसली मैनेज करने की पॉसिबिलिटीज़ भी बनी हैं। इस मामले में याद रखिएगा, डुअल पे ही रहिएगा, ट्रिपल पे नहीं जाइएगा। पहले दो मामले एक साथ मैनेज करिए, एक क्लोज करिए, फिर दूसरे हाथ में लीजिए। इस दिन कई बार ऐसा होता है हमारे जीवन में ना कि कुछ सिचुएशंस या कुछ मामले ऐसे होते हैं जिसको हम कहते हैं अरे अब तो दूर की कौड़ी है, अब क्या, समय निकल गया। तो जिस चीज़ में दूर की कौड़ी वाला मामला आ गया उसे छोड़ दीजिए, दिमाग से निकाल दीजिए, आगे बढ़िए, सफलता मिलेगी। आर्थिक मामलों में विशेषकर ये दिन आपको फायदा देगा। आप अपने व्यवसाय या कार्य क्षेत्र में <clears throat> जैसी सफलता चाहते हैं उसके लिए कार्य करके सफल हो सकते हैं। ये दिन आपको 80% का सपोर्ट देता है लाइफ के सभी एस्पेक्ट्स में। 12 जुलाई का दिन कहता है कि आपको <clears throat> स्वयं पर गर्व होगा कि अभी तक आपने क्या-क्या अचीव किया। आप अपनी क्षमता के ऊपर गर्व भी कर पाएंगे, लेकिन फिर भी मन में एक खालीपन देखेंगे। खालीपन, ये खालीपन इस तरह का है कि मैंने <clears throat> सब कुछ तो अचीव किया या बहुत कुछ अचीव किया, फला चीज़ नहीं किया, वो कमी रह गई, ये कमी रह गई। तो किसी एक कमी को पूरा करने की मेंटेलिटी आ सकती है। यह है पॉइंट वन। पॉइंट टू, इस दिन आप किसी स्पेसिफिक टारगेट के ऊपर आगे बढ़ सकते हैं। तो <clears throat> पॉइंट वन हो या पॉइंट टू, आपकी सफलता 80% तक पॉसिबल आ रही है, क्योंकि ये दिन आपको हर एस्पेक्ट में 80% सपोर्ट करेगा। असफलता केवल एक वजह से आ सकती है और वो है कि आपका ध्यान भटक जाए। समझिए इस चीज़ को, ठीक है। वो कहावत क्या है, <clears throat> गए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, कि हरि के भजन के लिए गए थे लेकिन जिस गद्दे पर बैठे थे उसमें जरा सा फटा हुआ था, तो उसमें से रुई निकल रही थी। अब उस रुई को निकाल करके खेलना शुरू कर दिया, भजन गया गया। तो वो नहीं करना, जिस काम के लिए लगे हैं उस काम पर फोकस करिए, बाकी चीज़ों पर फोकस मत करिए, श्योर शॉट सफलता मिल जाएगी। 13 जुलाई का दिन <clears throat> कहता है कि आप कल्पनाशीलता में चले जाएंगे और उस कल्पनाशीलता से परेशान भी होंगे कि क्या करें क्या ना करें। उस वाली स्थिति में <clears throat> अगर आपका कोई एक टारगेट है पहले से तो उस पर काम करिए, सफलता मिल जाएगी। अगर नहीं है और बनाना है, इस एक दिन के लिए भले बनाना है तो बिल्कुल बनाइए। और नॉर्मली हम टारगेट क्या बनाते हैं, हमारी कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग कि भाई ठीक है ये वाला अचीवेबल है, तो वो वाला जो अचीवेबल है उससे एक स्टेप ऊपर का बना लीजिएगा, ठीक है। वो अचीवेबल बनाएंगे तो मन आपका कॉन्फिडेंस एक लेवल नीचे गिर जाएगा <laughs> तो उससे एक लेवल का ऊपर बनाइएगा तो कॉन्फिडेंस को ज़बरदस्ती एक लेवल ऊपर उठना पड़ेगा और आपकी सफलता सुनिश्चित हो जाएगी। ये दिन प्रेम संबंधों, मित्रवत संबंधों, पारिवारिक संबंधों में सर्वोत्कृष्ट है। उसके अलावा बाकी सभी चीज़ों में ये दिन आपको 70% का सपोर्ट देगा। 14 जुलाई का दिन मन में कई सारी भावनाओं को लेकर के आएगा, जिसमें आप जल्दी जल्दी सक्सेस चाहते हैं, जल्दी जल्दी कुछ करके दिखाना चाहते हैं और अपने आप को साबित करना चाहते हैं। इन तीनों चीज़ों में या इस तरह की चीज़ों में आपकी असफलता, आपका फेलियर सुनिश्चित है अगर आप जल्दी में रहे तो।
और अगर ये जल्दी वाले फैक्टर को हटा देते हैं तो सफलता सुनिश्चित हो जाएगी। ये दिन बस इतना सा है, जो कर रहे हैं इत्मीनान से करें, समय लगेगा लगने दीजिए, सफलता मिल जाएगी। <clears throat> ये बिल्कुल वैसा है ना जैसे आप पाँच फ्लोर की बिल्डिंग पर एक एक सीढ़ी करके चढ़ रहे हैं, तो भाई जाहिर है उसमें दो तीन मिनट, चार मिनट या पाँच मिनट जो भी समय है वो तो लगेगा। आप सोचें कि नहीं जी चुटकी बजाएं और हम पहुंच जाएं, तो चुटकी बजा के तो लिफ्ट से भी नहीं पहुंच सकते, क्योंकि लिफ्ट खुलेगी, आप अंदर जाएंगे, फिर वो बंद होगा, <laughs> फिर लिफ्ट ऊपर जाएगी, फिर रुकेगी और फिर खुलेगी, समय लगता है। तो वो जो समय है वो निहितार्थ है, उसे अगर देते हैं, धैर्य का परिचय देते हैं, कार्य में संलग्न रहते हैं, कर्म को करते जाते हैं, तो सफलता सुनिश्चित, क्योंकि इस दिन मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज़ भी आपको मिल सकती हैं। लेकिन अगर आप जल्दबाजी में होंगे तो स्वयं को रॉन्ग मैनिपुलेट कर लेंगे या किसी का रॉन्ग मैनिपुलेशन में आ जाएंगे और सब गड़बड़ हो जाएगी। ये दिन वैसे आपको साठ प्रतिशत सपोर्ट करेगा लाइफ के सभी एस्पेक्ट में, लेकिन इसे समझदारी से इस्तेमाल करिए। तो वृषभ राशि, यह था आपका राशिफल आठ से चौदह जुलाई तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। बाय बाय। हेलो मिथुन राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। मिथुन राशि आपके लिए आठ जुलाई का दिन न्यूट्रल रहेगा। ये दिन आपको एक मायने में पॉजिटिव और नेगेटिव के मध्य में रख देगा, लेकिन थोड़ा इंट्रोवर्ट भी करेगा। जब आप सोच विचार करें, अपने आप में एक आत्ममंथन या आत्मचिंतन करें और उस आत्ममंथन या आत्मचिंतन का जो बेनिफिट होगा वो आपको परिलक्षित होगा आपकी अंतर्दृष्टि के द्वारा, यानी आप स्वयं में ही समझ पाएंगे कि आपको क्या करना है, कैसे करना है, किस दिशा में काम करना है। तो ये सारी चीज़ें इस दिन होंगी। ये दिन आपको समझदारी से भरे निर्णय लेने में बहुत मदद करेगा और अगर किसी आ, कार्य के, किसी योजना के पैटर्न में कोई बदलाव इत्यादि करना चाहते हैं तो उसमें ये दिन मदद करेगा। नौ जुलाई का जो दिन है धन के मामले में फलित होगा, पक्ष में रहेगा, बेनिफिट देगा। किसी प्रकार की सूचना, इंफॉर्मेशन आपको प्राप्त हो सकती है, जिस इंफॉर्मेशन के बेसिस पर आप जो प्लानिंग्स करेंगे या कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। उन इंफॉर्मेशंस को इस्तेमाल करने के लिए जो सावधानी चाहिए वो आप अच्छे से निभा पाएंगे, कर पाएंगे। किए गए इन्वेस्टमेंट का, निवेश का लाभ आपको मिलेगा। इस दिन आपके द्वारा किए गए एडिशनल प्रयासों में या डेली रूटीन के वर्क्स में भी आपको सफलता मिले, इसकी पॉसिबिलिटी है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन सभी मामलों में यह दिन नब्बे प्रतिशत का सपोर्ट कर रहा है।
10 जुलाई का जो दिन रहेगा ये कहता है कि आप अपनी किसी महत्वाकांक्षी योजना के ऊपर काम करेंगे, न सिर्फ काम करेंगे बल्कि अच्छी तरह काम कर पाएंगे और सफल भी हो पाएंगे। आपके जो विरोधी हैं, आपके जो शत्रु हैं, दुश्मन हैं, आपका मार्ग रोकने या अवरोध उत्पन्न करने की जितनी भी कोशिशें करेंगे वे सब नाकाम रहेंगी। आप अपने लक्ष्य को केंद्रित होकर के कार्य करके सफल हो जाएंगे। एडिशनली आपके सम्मान में वृद्धि होगी, सोशल इमेज पहले से ज़्यादा इम्प्रूव होगी। एक यात्रा के संयोग या कहीं से किसी पुराने मित्र के साथ मुलाकात होने की पॉसिबल चांसेस भी बन रही हैं। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन सभी मामलों में 10 जुलाई का दिन 80% का सपोर्ट दे रहा है। 11 जुलाई कहता है कि सिचुएशन स्मूथली आपके जीवन में चीज़ों को चलाती चलेगी और फ्लो के साथ में आपके कई सारे कार्य स्वतः होते चले जाएंगे। चीज़ों में, सिचुएशंस में, लोगों को मैनेज करने में आपको काफ़ी आसानी रहेगी। हालांकि आप समझदार व्यक्ति इस दिन रहेंगे जो एक सही निर्णय ले सके उन मामलों में भी जहां पर निर्णय फंसा हुआ है। इन चीज़ों के अलावा लोगों की आप मदद करेंगे। परिवार और अपने संबंधों के मामले में आपके द्वारा किए गए प्रयास लाभकारी होंगे, आपको सफलता मिलेगी और ये दिन बहुत ही बढ़िया और मनोरंजक बना रहेगा। 100% का सपोर्ट इस दिन आपके साथ रहेगा। 12 जुलाई का दिन एक आर्थिक समस्या की ओर इशारा करता है जो एक दिन में ख़त्म हो जाएगी, इसलिए इस दिन यानी 12 जुलाई को किसी भी तरह का घबराहट में, हड़बड़ी में पैनिक होकर डिसीजन नहीं लें, इसको याद रखिएगा। इस दिन जो भी समस्या होगी उस समस्या का समाधान बिल्कुल बगल में ही होगा, आपको थोड़ा ऑब्जर्व करने की ज़रूरत पड़ेगी। इनके अलावा जब आप किसी समस्या को फेस कर रहे हैं, ऐसी परिस्थिति में लोगों की मदद ना करके सही काम करेंगे तो कोई गिल्ट नहीं लेनी। अगली चीज़, कुछ एक ऐसे मामले भी हो सकते हैं जहां आपको एक डिफ़िकल्ट सिचुएशन का सामना करना पड़े और आपका धन आपके काम ना आवे। कुल मिलाकर ये दिन थोड़ा सा निगेटिव है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि अगर आप ऑब्जर्वेशन स्किल को ओपन रखते हैं, सही तरीके से यूज़ करते हैं, यानी कि आप देखते हैं कि सिचुएशन क्या है और मुझे कैसे मैनेज करना है, तो चीज़ों को अकॉर्डिंगली मैनेज कर पाएंगे। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में 12 तारीख 50% का पॉजिटिव सपोर्ट बनाया है। थर्टीन्थ जुलाई का जो दिन रहेगा सोशल इमेज के इम्प्रूव होने की पॉसिबिलिटी को दिखाता है। व्यापारिक या आर्थिक मामलों में सही निर्णय लेने की स्थिति को दिखाता है। जॉब में आपके सीनियर के द्वारा या एक फीमेल सीनियर अधिकारी के द्वारा सपोर्ट मिले, इसकी संभावना को दिखाता है। आप अपने व्यक्तित्व को निखारना चाहते हैं, उसमें यह दिन सहयोग करेगा। लोगों को मैनिपुलेट करके या बातों से अपने प्रभाव में लाकर उनसे काम निकलवाना इस दिन आपको आएगा। आपके दुश्मन आपका इस दिन भी नुकसान नहीं कर पाएंगे। चीज़ें अच्छी और पॉजिटिव हैं। आपकी सोशल इमेज पहले से इम्प्रूव होगी। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी मामलों में ये दिन 100% का सपोर्ट बनाए है।
फोर्टीन्थ जुलाई का दिन कहता है आप अपने रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को अच्छी तरह से निभा ले जाने में कामयाब रहेंगे, लेकिन उसके बावजूद आपके मन पर बोझ रहेगा क्योंकि कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपके ऊपर इस तरह की होंगी, चाहे वो ऑफिशियल हों चाहे घरेलू हों, जिन्हें आप अब अपने ऊपर नहीं चाहते, उन्हें अपने पास से हटाने के लिए थोड़े प्रयास आपको करने पड़ेंगे। इन चीज़ों के अलावा आप जिस मामले को साधने की कोशिश करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। सोच विचार करने, नई योजना बनाने, किसी कार्य को संपन्न करने के दृष्टिकोण से ये दिन सर्वोत्तम है। Relation, education, social image, business, property, job सभी मामलों में ये दिन 100% सपोर्ट कर रहा है। तो मिथुन राशि, यह था आपका राशिफल 8 से 14 जुलाई तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो कर्क राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। कर्क राशि आपके लिए 8 जुलाई का जो दिन है कुछ खास मामलों की देखभाल करने का दिन है। ज़रूरत ऐसी भी पड़ सकती है जहां आपको अपने परिवार के सदस्यों को या अपने अपनों को थोड़ा मैनेज करने की आवश्यकता पड़े। जिन मामलों में आपको लगता है कि यहाँ मदद करना उचित है, लॉजिकल है, इमोशनल नहीं, वहाँ पर मदद करनी। जहाँ पर मामला इमोशनल होगा वहाँ रुक जाना है, इमोशंस में भर के काम नहीं करना, ठीक है। यानी कि आपको मर्सीफुल रहना है, कंपैशनेट नहीं रहना। धन को खर्च करने के मामले में खर्च करना दो तरीके से होता है, एक उधार देना, वो भी खर्च हो गया, दूसरा सचमुच खर्च कर देना, तीसरा एक तीसरा भी प्रकार है इन्वेस्टमेंट। इन तीनों मामलों में आपको समझदारी से काम करना है, जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं दिखानी है, याद रखिएगा। इसके अलावा कुछ लोग आपको परखने की कोशिश कर सकते हैं, आपको किसी की परख में नहीं जाना क्योंकि आपको कुछ प्रूव नहीं करना है। उधार लेन देन बिल्कुल बंद रखिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, अपने काम से काम रहेंगे तो अच्छा रहेगा। आप जिन मामलों को मैनेज करना चाहते हैं उस पर फोकस करेंगे तो चीज़ें पॉजिटिव अप्रोच में आपको सपोर्ट करती चली जाएंगी। नए कार्यों के लिए बढ़िया दिन नहीं है, लेकिन फिर भी ये दिन आपके लिए सपोर्टिव बना हुआ है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन 60% आपको सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं 9 तारीख की। 9 जुलाई का जो दिन है आर्थिक मामलों में प्रगति करने के लिए बढ़िया दिन है। व्यापारिक मामलों में योजना बनाने के लिए बढ़िया दिन है। ऑफिस में अपनी इमेज को थोड़ा और इम्प्रूव करने के लिए बढ़िया दिन है और अपने कार्य क्षेत्र में साम दाम दंड भेद इस्तेमाल करने के लिए बढ़िया दिन है। ये एक ऐसा दिन है जो आपको ऑफिशियल ट्रिप पे जाने के लिए प्रेरित कर सकता है, यात्रा के संयोग बन सकते हैं। इस दिन आप थोड़ा स्वार्थी रहेंगे और ये थोड़ा स्वार्थी रहना चलेगा क्योंकि यही इस दिन की डिमांड है कि आप ऐसा करें। हालांकि साथी के साथ यानी कि जीवन साथी या अपने लवर के साथ में आपका जो रिलेशनशिप है वो थोड़ा तनावग्रस्त रहेगा क्योंकि आप अपने पार्टनर को कंट्रोल करने की नाहक कोशिश कर सकते हैं। वो नहीं करेंगे तो समस्या नहीं होगी। अदरवाइज़ किसी पुराने मित्र से मुलाकात की पॉसिबिलिटी, एक नई सूचना आने की संभावना, वाहन खरीदने के योग और अपने विरोधियों को जिसको बोलचाल की भाषा में क्या कहते हैं, धूल चटा देना। देखिए, जब इस तरह की बातें मैं शत्रु या विरोधियों के बारे में बताता हूँ तो इसका ये मतलब नहीं कि आप जाएं और झगड़ा कर लें, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं है कि अब आपको बाहें वाहें मोड़ कर जाना है कि अरे आज तो राशिफल में शत्रु विजय निकला है, हट जाओ देख लेंगे। नहीं, ये नहीं करना। इसका अर्थ होता है कि अगर वे विरोध आपका करते हैं, अगर वे व्यवधान उत्पन्न करते हैं, कोई नुकसान करने की चेष्टा करते हैं, तो आपके द्वारा किए गए कार्यों से उनको हार मिलेगी, उनको डिफीट मिलेगी, बस इतना सा है। बाकी ये दिन आपको आपके जीवन के सभी क्षेत्रों में 80% का सपोर्ट बनाए रखेगा। 10 जुलाई का दिन क्रिएटिविटी से भरा हुआ है, तो आपकी क्रिएटिव माइंडसेट एक्टिवेट हो सकता है, जिसमें आप काफ़ी कुछ सोच सकते हैं, कर सकते हैं, करना चाहते हैं तो करना चाहिए। लोग क्या कहेंगे, पॉजिटिव निगेटिव दोनों को इग्नोर करिए, बस अपने काम को करिए। एडिशनली किसी प्रकार की सिचुएशन को मैनेज करना चाहते हैं उसमें यह दिन मदद करेगा। किसी डैमेज को मैनेज करना चाहते हैं, कई बार हो जाता है ना कुछ ऐसा डिफेक्ट हो जाता है, डैमेज हो जाता है सिचुएशन में, रिलेशन, उसे मैनेज करना चाहते हैं तो उसके लिए भी बढ़िया दिन है। ये दिन आपको अपेक्षित सहयोग जो चाहिए ऑन टाइम मिले इसकी पॉसिबिलिटी बनाता है, और अगर कोई सही सलाह चाहिए तो वो सही समय पर आपको मिले इसकी भी संभावना दिखाता है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन 70% का सपोर्ट करेगा। कर्क राशि आपके लिए 11 जुलाई का दिन छोटे मोटे संघर्षों से भरा हो सकता है। छोटे मोटे यानी कि संघर्ष मल्टीपल मल्टी लेयर हो सकते हैं, लेकिन चूंकि जब ये मल्टीपल होने होंगे तो इसका अर्थ है आप एक में जीतेंगे, दूसरा आएगा, दूसरे में जीतेंगे, तीसरा आएगा, तो आपके जीतने की पॉसिबिलिटी पूरी बनी है, लेकिन संघर्षों की पॉसिबिलिटी भी बनी है। तो हार नहीं मानना है, लगे रहना है। ये आपको सिखाता भी जाएगा, आपके मार्ग के व्यवधान को हटाता भी जाएगा और आपके लिए सही मार्ग को प्रशस्त करता जाएगा। चीज़ें आपके लिए पॉजिटिव, आपके यश में वृद्धि होने की संभावना और आपका कॉन्फिडेंस लेवल पहले से बूस्ट अप हो जाए इसकी पॉसिबिलिटी बनी है। Relation, education, social image, business, job, property सभी मामलों में ये दिन 80% का सपोर्ट दे रहा है। 12 जुलाई का दिन कहता है दो मामलों को एक साथ मैनेज करना आपके लिए इस दिन बाएं हाथ का खेल होगा, लेकिन अगर सिचुएशन 3 या 4 है तो फिर नहीं, आप दो से अधिक पर इस दिन दांव नहीं लगा सकते। रोकिए, पेंडिंग करिए, बाद में काम करिए। व्यापारिक आर्थिक मामलों में आप कुछ नया साइड बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, उसकी प्लानिंग प्लॉटिंग करने या शुरू करने के लिए ये बढ़िया दिन है। ग्यारह तारीख सॉरी बारह तारीख। अगर आप किसी तरह का एक योजना बनाते हैं जिससे आपका एक डुअल इनकम शुरू हो जाए या सेकेंडरी इनकम शुरू हो जाए इनकम, तो उसकी भी पॉसिबिलिटी है, ये भी आपको करना चाहिए। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन 80% सपोर्ट कर रहा है। थर्टीन्थ जुलाई का दिन बढ़िया, अच्छा और आपके लिए पॉजिटिविटी से भरा, क्योंकि न सिर्फ ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बनी है बल्कि चंद्रदेव की कृपा भी बनी, जिसकी वजह से आपके मन के संताप, आपके मन के डिस्टर्बेंस कम होंगे और आप फोकस्ड होंगे किसी एक विषय पर। हालांकि आपको इस दिन अगर, अगर आप ऑब्जर्व करेंगे, अगर आप जागृत रहेंगे, फोकस करेंगे, तो मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज़ मिलने की पॉसिबिलिटी है। आप उन्हें इस्तेमाल करें ना करें वो आपके ऊपर है, लेकिन होंगी। इन चीज़ों के अलावा आप अपनी क्षमता में बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे, अपनी क्षमता से बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे। साथ ही साथ स्पिरिचुअलिटी की ओर आकर्षित अगर होना चाहें तो होंगे, उसमें काम करेंगे, सक्सेस होंगे और किसी गंभीर विषय या सिचुएशन को मैनेज करने, उस पर अध्ययन करने का काम कर सकते हैं। Relation, education, social image, business, job, property, सभी मामलों में यह दिन हंड्रेड परसेंट का सपोर्ट दे रहा है। कर्क राशि आपके लिए फोर्टीन्थ जुलाई का जो दिन है, कहता है नए काम शुरू करने के लिए बढ़िया है, पुराने कामों को फिर से ऑन द ट्रैक लाने के लिए बढ़िया है, किसी रुके हुए काम को पुनः सुचारू रूप से चलाने के लिए बढ़िया है। एक ऐसी सिचुएशन जहां आपको बिल्कुल पता था कि यहाँ पर मेरी जीत की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, वहाँ पर भी अगर आप आगे बढ़ते हैं तो उसमें भी सफलता मिले, इसकी पॉसिबिलिटीज़ बढ़ रही है। आप जिस भी सिचुएशन में, जिस कार्य में, जिस पोजीशन पर हैं, वहाँ से एक कदम और ऊपर उठने की पॉसिबिलिटी बनी है। ये दिन आपको सहयोग करता है, हाई एंड एनर्जी आपको प्रोवाइड करता है, लेकिन ये हाई एंड एनर्जी यूज़ करने के लिए आपको पहले काम शुरू करना होगा। जब शुरू करेंगे तो एनर्जी महसूस होगी, नहीं तो नहीं होगी। एक एग्जाम्पल लेते हैं, आप थक गए हैं या आपको लगता है कि मैं दौड़ नहीं पाऊंगा, ठीक है, मत दौड़िए, लेकिन ये दिन कहता है कि दौड़ना शुरू करिए। जब आप शुरू करेंगे तो एनर्जी फील हो जाएगी, जब तक नहीं शुरू करेंगे एनर्जी फील नहीं होगी। तो ये ऐसे है। अदरवाइज़ ये दिन बढ़िया, अच्छा और आपके फेवर में है। इस दिन जानबूझकर किसी से झगड़ा ना करें, ये एक छोटी सी वार्निंग दी जा रही है, उससे आपका भी और उसका दोनों का नुकसान होने की पॉसिबिलिटी है। अदरवाइज़ चीज़ें ठीक और नब्बे प्रतिशत का सपोर्ट लाइफ के सभी एस्पेक्ट्स पर बना हुआ है। तो कर्क राशि, ये था आपका राशिफल आठ से चौदह जुलाई तक का राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो सिंह राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। सिंह राशि आपके लिए आठ जुलाई का दिन मन को थोड़ा सा व्यथित करेगा, क्योंकि कुछ पॉजिटिव होते होते निगेटिव हो जाए, इसकी पॉसिबिलिटी है। इस चीज़ में आपको अपने आप को पॉजिटिव बनाए रखना है। निगेटिविटी, पॉजिटिविटी हमारे जीवन का हिस्सा है, सिक्के के दो पहलू के तरह है। नकारात्मकता ज़्यादा हो तो नुकसान, सकारात्मकता ज़्यादा हो तो नुकसान। बिल्कुल, अगर पॉजिटिविटी, पॉजिटिव एनर्जी ज़्यादा हो जाए तो भी नुकसान हो जाता है।
तो इसलिए मन को पॉजिटिव करिए, निगेटिविटी एक तरफ पड़ी है उसे पड़ी रहने दीजिए। जब आप मन को पॉजिटिव करेंगे तो वो निगेटिव एनर्जी ट्रांसफॉर्म होकर पॉजिटिव में कन्वर्ट होनी शुरू हो जाएगी। आप डरते हैं या डरेंगे, हेजिटेट होंगे किसी कार्य को करने के लिए, उस कार्य में आपको ना डरना है ना हेजिटेट होना, बस कर देना है। उठिए और कर दीजिए। ये इतना ही आसान होगा इस दिन 8 तारीख को। जब तक नहीं उठेंगे करने को तब तक दिक्कत रहेगी, जब करेंगे तो हो जाएगा। बाकी चीज़ें ठीक, 50% का पॉजिटिव सपोर्ट लाइफ के सभी एस्पेक्ट्स पर बना हुआ है। 9 जुलाई का जो दिन है ये कहता है ईश्वर की सीधी कृपा आपके ऊपर बरसेगी, जिसकी वजह से ईश्वरीय शक्तियों को इस्तेमाल करके आप अपनी पर्सनैलिटी को नए सिरे से डेवलप कर सकते हैं, अपनी आदतों में सुधार कर सकते हैं, किसी को मैनिपुलेट कर सकते हैं, सिचुएशन को उलट सकते हैं। अब सिचुएशन को उलटने का मतलब ये नहीं है कि आपके पास जादू की छड़ी आएगी कि चल सिचुएशन उल्टी हो जा, नहीं। इसका मतलब आप सही दिशा में कर्म करें और सिचुएशन को पलटने का प्रयास करें और वो पलट जाएगी, आपके फेवर में आ जाएगी। तो इस तरह से ये दिन आपको सहयोग करता है। अदरवाइज व्यापार हो, आपका प्रोफेशन हो या कुछ भी हो, उस सब में ये दिन 100% यानी कि ओवरऑल सभी एस्पेक्ट्स में लाइफ के 100% का सपोर्ट सिस्टम बनाए हुए हैं। 10 जुलाई का दिन भी 100% सपोर्ट के साथ में आपको आपके परिवार या परिवार जनित प्रसन्नता देने का वादा करता है। परिवार जनित मतलब आपको ऐसा फील होगा कि मैं मेरी फैमिली के साथ हूँ, अगर कहीं अकेले रहते हैं तो, चाहे वो मित्र वगैरह मिल जाए। इस दिन आपके किसी कार्य योजना के पूरा होने की फुल पॉसिबिलिटी भी आ रही है, नए कार्य योजना को बनाने की पॉसिबिलिटी भी है और फुलफिलमेंट के साथ में ये दिन आपको एक अचीवमेंट दे दे या एक अचीवमेंट का सामना करा दे, इसकी पॉसिबिलिटी दिखती है। अब बात करते हैं 11 तारीख की। 11 जुलाई का दिन कहता है कि अभी तक आपके जीवन में जो भी सिचुएशन ऐसी घटी हैं जिसे आप कहेंगे कि भाई न्याय नहीं हुआ, तो इस दिन से न्याय की शुरुआत आपके जीवन में हो जाएगी। लेकिन इसका ये अर्थ नहीं है कि अब आप यहाँ से सिचुएशन या लोगों को जज करना शुरू करें। जजमेंटल माइंडसेट नहीं लेना। जो ईश्वर कर रहे हैं उसे होने दीजिए, फ्लो के साथ चलिए। जब कहा जाता है फ्लो के साथ चलिए तो इसका अर्थ होता है बही बहिए, बहना शुरू करें हवाओं के साथ। इसका अर्थ क्या हुआ कि ईश्वर आपके जीवन को जिस ओर ले जा रहे हैं उस ओर जाएं, ठीक है। जही विध राखें Ram, Ram जिस विधि से रखना चाहें ये उनके ऊपर है। जब ये हम कहते हैं कि जही विध राखें Ram, तो कई बार लोग इस चीज़ की एक्सपेक्टेशन करते हैं कि वो विधि बहुत बढ़िया होगी, हम बहुत सुख से रहेंगे। हो सकता है वे आपको थोड़ा परेशान करना चाहते हों, कुछ समझना चाहते हों, कुछ समझाना चाहते हों।
तो वो भी आएगा, उसे स्वीकार करें। आपकी स्वीकारोक्ति ही आपके जीवन को एक ऐसा परिवर्तन और मोड़ देगी जो 11 तारीख, 11 जुलाई ऑनवर्ड्स, इसके बाद से आपके लिए एक परिवर्तन कारी समय हो जाएगा जो आपको काफ़ी कुछ अपनी लाइफ में पर्सनली मैनेज करने में मदद कर पाएगा। बाकी रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन अस्सी नब्बे प्रतिशत का सपोर्ट कर रहा है। 12 जुलाई का दिन कहता है कि मन व्यथित रहेगा, जल्दबाज रहेगा, नाराज भी रहेगा। इस दिन आप किसी न किसी प्रकार से अपने आप को बस जस्टिफाई करने की कोशिश करेंगे, किसी कार्य को ठानेंगे, ये इनके इन प्रकारेण उसे पूरा करने की कोशिश करेंगे। ये मत करिए, धैर्य का पालन करिए। धैर्य का परिचय इस दिन अगर नहीं देंगे तो कई सारे काम आपके हाथों खराब हो सकते हैं। अगर आप धैर्य का परिचय देंगे तो समय भले लगेगा, लेकिन चीज़ें प्रूफ भी हो जाएंगी, साबित भी हो जाएंगी, आप अपने कार्यों में सफल भी हो जाएंगे और आपको फुलफिलमेंट भी मिल जाएगा। जल्दबाजी इस दिन आपकी दुश्मन है और साथ साथ जो लोग आपको बरगलाते हैं, मैनिपुलेट करते हैं, वे भी आपके दुश्मन हैं, थोड़ा सावधान रहिए। हालांकि ये दिन आपको 60% का पॉजिटिव सपोर्ट दिखाता है, लेकिन वार्निंग भी दे रहा है। थर्टीन्थ जुलाई का जो दिन है कहता है मन व्याकुल रहेगा और संकुचित होता जाएगा, जिसकी वजह से एक इनसिक्योर फीलिंग में आप कैद हो जाएंगे, थोड़ा कंजूस भी रहेंगे। इस इनसिक्योर फीलिंग की वजह से आप जानना और समझना नहीं चाहेंगे कि बाहर क्या चल रहा है या उस ओर क्या हो रहा है जिसे मुझे मैनेज करना है। आपको अपनी कैपेबिलिटी पर होने वाले इस शक से बाहर आना होगा और चीज़ों को अपने हाथ में लेकर मैनेज करना होगा। अगर आप ये नहीं करते तो सिचुएशन आपके कंट्रोल से बाहर, और करते हैं तो पूरी तरह कंट्रोल के अंदर रहेगी। अगर आप न्यूट्रल रहते हैं तो ये दिन आपको 30-40% ही सपोर्ट कर पाएगा, जिसका आप लाभ भी नहीं उठा पाएंगे। लेकिन अगर आप अपने को अनलॉक कर ले जाते हैं तो ये दिन आपको 80% का पॉजिटिव सपोर्ट देगा, जिसे इस्तेमाल कर पाएंगे। 14 जुलाई का जो दिन है ये बताता है कि सिचुएशन पॉज हो सकती है, चलता हुआ काम रुक जाए या सिचुएशन थोड़ी थोड़ी रुकने वाली पोजीशन पर आ जाए, इसकी पॉसिबिलिटी है। ये सब टेम्परेरी होगा, परमानेंट बिल्कुल नहीं होगा, इसलिए परेशान नहीं होना है। ये दिन आपको स्पिरिचुअलिटी की ओर अनायास ही आकर्षित कर लेगा। अगर ऐसा होता है और आप स्पिरिचुअलिटी में इन्वॉल्व होते हैं तो हो जाइए, एक दिन की बात है, एक दिन में कोई बहुत बड़ा इशू नहीं बनेगा। दूसरे, ये दिन आपको अपने मन में धार्मिकता लाने के लिए भी प्रेरित करता है। समय दें, भगवान के साथ बैठें, उनको याद करें, कुछ जप करें, कुछ ईश्वरीय साहित्य को पढ़ें, ये आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। ये दिन पॉजिटिव और नेगेटिव बिल्कुल नहीं है, तो इसका सपोर्ट ना पॉजिटिव है ना नेगेटिव है लाइफ के किसी भी एस्पेक्ट्स पर। तो सिंह राशि, यह था आपका राशिफल 8 से 14 जुलाई तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye.
हेलो कन्या राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। कन्या राशि आपके लिए 8 जुलाई का दिन सिचुएशन को अपने हिसाब से, अपनी बुद्धि से मैनेज करने का है। आप जिस चीज़ में जैसा जैसा करेंगे, एक पुरानी कहावत है ना, जो बोइएगा वही काटिएगा, ये दिन वैसा ही है। जैसा आप करेंगे उसका वैसा ही प्रतिफल पाएंगे। तो बुरा मत करिए, अच्छा करिए और कोशिश करिए कि अपने साथ अच्छा करिए। अगर आप कंफ्यूज हैं कि क्या करें तो अपने साथ अच्छा करिए, लेकिन जब अपने साथ अच्छा करने को कहा गया तो इसमें कहीं पर भी ये नहीं कहा गया कि उसका, इसका, उसका, दूसरे का, किसी का बुरा कर दीजिए। नहीं, किसी का बुरा नहीं करना। अगली चीज़, अगर एक जटिल समस्या है जहां आप निर्णय नहीं ले पा रहे, जिसकी पॉसिबिलिटी इस दिन बनती है, तो आप सलाह मशवरा ले सकते हैं, लेकिन सलाह लेने के बाद अल्टीमेट डिसीजन आपका होना चाहिए। याद रखिएगा, ये दिन प्रॉस्पेरस है, अच्छा है, ग्रोथफुल है, फर्टाइल है। अपने हिसाब से इस्तेमाल करिए और फ़ायदा उठाइए। 70% का सपोर्ट सिस्टम बना है इस दिन लाइफ के सभी एस्पेक्ट्स पर। 9 जुलाई का दिन कहता है मन शांत हो जाएगा। अचानक आपके जीवन में चारों तरफ चाहे जितनी दौड़ धूप, भागा भागी, आपाधापी मची हो, मन बीच में शांत हो जाएगा 9 तारीख को। ये मन में जो शांति है ये आपको फील भी कराएगी कि मेरे जीवन में बहुत हौच-पौच है, लेकिन अभी इस मोमेंट में मैं शांत हूँ। इस मोमेंट को एंजॉय करिए। सिर्फ एंजॉय ना करें बल्कि भविष्य की योजना भी बनावें। आपके किसी कार्य में अगर आप सोच विचार करना चाहते थे, आपको अपने लिए समय चाहिए, तो 9 जुलाई उसमें सर्वोत्कृष्ट है। जब आप अपने साथ बैठकर स्व विचार करेंगे तो आपको सही डिसीजन लेने में कामयाबी मिलेगी। ये दिन अच्छा है और 90% का सपोर्ट करता है जीवन के सभी क्षेत्रों में। 10 तारीख कहता है कि कुछ एक मामले कभी-कभी ऐसे होते हैं जहां हम बड़ा थका हुआ महसूस करते हैं या किसी सिचुएशन में जूझ जूझ कर हम थक गए होते हैं। दोनों कंडीशन में कहता है थोड़ा रेस्ट कर लीजिए। अनअवेयर बिल्कुल भी नहीं रहिए, रेस्ट कर लीजिए। अवेयरनेस के साथ रेस्ट करने का बेनिफिट मिलेगा कि आपकी बॉडी रिवाइव हो जाएगी, लेकिन आप जब अवेयर रहेंगे तो मेंटल आपका जो मन है, मन मानसिक स्टेटस आपका है, उसमें स्ट्रेस बना ही रहेगा, जिसकी वजह से आप थोड़े नकारात्मक हो सकते हैं। तो ये चीज़ों से अगर आप छूटना चाहते हैं, निकलना चाहते हैं, तो अपने आप पर बस ध्यान देना होगा, अपने ऊपर, कि मेरे मन में नकारात्मकता ना हो। अगर आप ध्यान देते हैं तो ये चीज़ इसी तरह सध जाएगी। इन चीज़ों के अलावा किसी तरह के सिचुएशन को मोड़ने और मैनेज करने के लिए भी 10 तारीख आपको सपोर्ट करेगा, लेकिन उसके लिए पहली इंटेंशन आपकी होनी चाहिए। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी मामलों में 40 टू 60% का सपोर्ट दे रहा है। 11 जुलाई का दिन बढ़िया, अच्छा, प्रॉस्पेरिटी सुरक्षा, यश, मान से भरा हुआ है। परिवार में एक उत्सव का आयोजन हो या किसी उत्सव में निमंत्रित हो, इसकी पॉसिबिलिटी बनी है। अपने फैमिली, बच्चों के साथ अच्छा और क्वालिटी समय बिताएंगे। इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों से आप अपने आप को संतुष्ट कर पाएंगे और कॉन्फिडेंट हो पाएंगे कि आपने ये ये चीज़ें करी। इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों में आपको न सिर्फ सफलता मिलेगी, बल्कि आपके कार्यों से मिलने वाली सफलता आपके अपनों को भी महसूस होगी, फील हो जाएगी और आप अप्रिशिएट किए जाएंगे। बाकी रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में यह दिन 60% का पॉजिटिव सपोर्ट दिखाता है। अब बात करते हैं 12 तारीख की। 12 जुलाई का दिन कहता है आप काफ़ी सॉफ्ट हार्टेड रहेंगे, थोड़ा स्वार्थी रहेंगे, लेकिन उस स्वार्थीपन की बावजूद आप दूसरों का नुकसान नहीं कर पाएंगे, तो पॉजिटिव रहेंगे। और इसी पॉजिटिविटी के साथ अपने टारगेट को अचीव करने की एक थोड़ी हल्की, नाकाम नहीं कह रहा हूँ, थोड़ी हल्की कोशिश करेंगे। भविष्य में वो कामयाब भी होगी, इसलिए अभी का बता रहा हूँ। और आप एक ऐसी सिचुएशन को फेस करना चाहेंगे जहाँ पर सिचुएशन या परिस्थितियाँ पॉजिटिव हो, नकारात्मक कुछ भी ना हो। इस दिन 12 तारीख को एक यात्रा की पॉसिबिलिटी, एक सुखद समाचार आने की संभावना और जिस कार्य को हाथ में लें उसमें सफलता की पॉसिबिलिटी बनी है। अगर आप उसे उस कार्य को हाथ में लिए रखें तो, बीच में छोड़ देंगे तो गड़बड़ हो जाएगी। ये दिन आपको 80% का सपोर्ट करेगा आपके जीवन के सभी क्षेत्रों पर। थर्टीन्थ जुलाई कहता है प्रॉस्पेरिटी से भरा दिन है, रुके धन के आवक की पॉसिबिलिटी है, अन्यत्र से भी धन आवे इसकी संभावना है। पारिवारिक सदस्यों के बीच में आपसी तालमेल और सौहार्द में वृद्धि होगी। ये दिन आपको अपने ऊपर गर्व करने और सिचुएशन को अपने हिसाब से मोड़ लेने की क्षमता देगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन 100% का सपोर्ट बनाए हुए है। 14 जुलाई का दिन बढ़िया नहीं है, 15 जुलाई वापस से ठीक हो जाएगा, इसलिए 14 जुलाई के दिन आप घबरा कर, पैनिक होकर कोई निर्णय ना लें। सिचुएशन अचानक हाथ से निकल सकती है किसी भी मामले में, उससे आपको अपने आप को बचाना होगा, लेकिन जल्दबाजी और घबराहट में नहीं। जल्दबाजी और घबराहट में आपका नुकसान अधिक होने की पॉसिबिलिटी है। इस दिन अगर आपको याद आ जाता है कि पुरानी फला गलतियों की वजह से ये समय मुझे देखना पड़ रहा है, तो उस गलती को दोहराने के लिए, उस गलती को दोहराना मतलब उस गलती को मैनेज करने के लिए, उस कार्य को दोहराने का इस दिन आपको मौका मिले, इसकी पॉसिबिलिटी है। लेकिन ज़्यादा बेहतर होगा कि आप पुरानी चीज़ों के बारे में न सोच करके ईश्वर के प्रति अपनी कृतज्ञता व्यक्त करें और वे जो आपके जीवन को कर रहे हैं या करना चाहते हैं उसे उनको करने दें। चीज़ें पॉजिटिव हो जाएंगी, नकारात्मकता नहीं रहेगी आने वाले समय में। लेकिन अभी 14 तारीख को ये तो नकारात्मक ही है, इसलिए 14 जुलाई को सपोर्ट सिस्टम जीरो पर रहेगा और ये दिन आपको बस किसी तरह निकाल देना है, तो डेली रूटीन पर बने रहिए, एडिशनल कार्य ना करिए।
कन्या राशि, यह था आपका राशिफल 8 से 14 जुलाई तक का राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। बाय बाय। हेलो तुला राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। तुला राशि आपके लिए 8 जुलाई का दिन अच्छा रहेगा, खुशियों से भरा रहेगा। समृद्धि की ओर बढ़ते हुए आपके कदमों को ये दिन और ज़्यादा बल प्रदान करेगा। आपके कई सारे कार्यों में आ रहे या आए हुए अवरोधों को दूर करेगा। जो लोग अवरोध उत्पन्न करना चाहते हैं उनको भी आपके जीवन से हटाएगा, यश में वृद्धि कराएगा, नए कार्यों में सफलता दिलाएगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में 100% का सपोर्ट बना है। 9 जुलाई का जो दिन है ये आपकी सोशल इमेज को इम्प्रूव करेगा। सामाजिक या पारिवारिक मामलों में जो आपकी पकड़ है पहले से बेटर होगी। आप अपने कार्य क्षेत्र में, चाहे व्यापार हो या जॉब, अच्छा कार्य कर पाएंगे। रिकॉग्निशन मिलने की पॉसिबिलिटी, सफलता मिलने की पॉसिबिलिटी भी बनी है। सीनियर ऑफिसर का सहयोग मिले, परिवार में पिताजी का या दादाजी का सहयोग मिले, इसकी संभावना है। इस दिन भी आपके शत्रु आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी मामलों में 9 तारीख भी 100% का सपोर्ट दे रहा है। 10 जुलाई का दिन बताता है कि आप थोड़ा इम्पैशनेट होंगे, जल्दबाज हो जाएंगे। उसके बावजूद अपने ऊपर सही तरीके से बढ़िया नियंत्रण लगाए रखने में कामयाब रहेंगे। अपने टारगेट को अचीव करने की दिशा में आपके द्वारा किए गए प्रयासों में आपको सफलता मिलेगी। इस दिन आप थोड़ा सा अलग मेंटालिटी में रहेंगे, जिसकी वजह से दूसरों की थोड़ी परवाह नहीं करेंगे। और इस दिन का जो सिनेरियो बना है अकॉर्डिंग टू दैट आपको यही करना चाहिए। जानबूझकर किसी का नुकसान ना करें, अपने काम पर लगें, आगे बढ़ें। व्यक्तिगत संबंध, प्रेम संबंधों में ये दिन सपोर्ट नहीं करता। 30% तक केवल सपोर्ट बना रहेगा, 70% का लैक है। इसे सही करने के लिए अपने पार्टनर या अपने साथी के साथ में अपने आप को सुपीरियर दिखाने की कोशिश ना करें। इनके अलावा अदरवाइज बाकी लाइफ के सभी एस्पेक्ट्स में सपोर्ट सिस्टम 80%, 80% तक बना रहेगा। 11 जुलाई का दिन बताता है कुछ ऐसा होगा जिसकी वजह से मन आपका उदास हो जाएगा, खिन्न हो जाएगा, नाराज हो जाएगा। आपको ऐसा लगेगा कि आपके द्वारा किए गए प्रयास सही नहीं हैं, सतही तौर पर हैं और आपको सपोर्ट नहीं कर रहे। इस दिन आप जिस तरह से चीज़ों को मैनेज करने की कोशिश करेंगे, कुछ एक सिचुएशन आपकी पकड़ से बाहर चली जाए, इसकी पॉसिबिलिटी है। इस वजह से आप अपने मन को नकारात्मक होता हुआ देखेंगे, लेकिन इसके बावजूद आपको अपने मन को पॉजिटिव रखने पर ध्यान देना है। बीच में जो व्यवधान है वो व्यवधानों को दूर करने का भरसक प्रयास करना है। ये चीज़ें अगर आप करेंगे तो ये हो जाएगा।
आप अपने मन को जितना मैनेज करेंगे ये दिन उतना आपके पक्ष में मुड़ता चला जाएगा। इस चीज़ को करने की आवश्यकता है। बाकी ये दिन आपको यानी 11 तारीख केवल 50% का सपोर्ट देता है लाइफ के सभी एस्पेक्ट्स पर। 12 जुलाई का दिन बताता है कि सिचुएशन इस दिन भी थोड़ी पॉज मोमेंट में रहेगी, कई काम रुक कर होंगे या नहीं होंगे या पेंडिंग हो जाएंगे। ये सारी सिचुएशंस टेम्परेरी हैं, आगे चलकर चीज़ें ऑटो सेट हो जाएंगी। इसलिए जो भी कार्य आपके व्यवधान में आ रहे हैं, रुक रहे हैं, अटक रहे हैं, उन पर आप सिर्फ इतना ध्यान दें कि गलत डिसीजन ना होने पावे। भाई कोई काम कर रहे हैं, थोड़ा व्यवधान आ गया, कुछ ऐसा हो गया कि अभी एक ब्रेक लग गया, फिर चल जाएगा वो। अचानक से पूरी योजना बदलने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ ये समझना है कि क्या मेरी योजना में गलती की वजह से ये हो रहा है या सिचुएशनली है। सिचुएशनली है तो सिचुएशनली ठीक हो जाएगा, इंतजार करिए। इस दिन 12 तारीख को आप आध्यात्मिक क्षेत्र में जितना कार्य करेंगे, जो कार्य करेंगे वो फ्रूटफुल होगा, फलदायी होगा, आपकी प्रगतिदायक होगा और आपके मन को शांति में पहुंचाता जाएगा। यानी मन शांत करने के लिए 12 तारीख का इस्तेमाल कर सकते हैं। तीर्थ यात्रा पर जाने, मंदिर जाने के लिए अच्छे दिन है, ये बढ़िया दिन है। इस दिन का जो सपोर्ट सिस्टम है वो न्यूट्रल है, ना पॉजिटिव ना निगेटिव। थर्टीन्थ जुलाई का दिन 50% पॉजिटिव और 50% निगेटिव सेटअप पर रहेगा लाइफ के सभी एस्पेक्ट्स पर। इसके अलावा ये दिन आपको वार्न करता है कि कुछ लोग आपके मार्ग में व्यवधान डालने की कोशिश करेंगे। आपको बस गिव अप नहीं करना, लेकिन डायरेक्ट झगड़ा नहीं करना। अपने काम में बने रहिए, अपने काम में गिव अप मत करिए, लेकिन डायरेक्ट झगड़ा मत करिए। सिचुएशन कैसी भी हो, क्रिटिकल हो, आप उसको रिजॉल्व करके अपने लक्ष्य को साध ले जाएंगे। यही इस दिन का आपका भविष्य रहेगा। इस दिन आप कुछ एक मामलों में जहां पर अब दूसरे लोगों से हटके सिर्फ आपकी बात, कुछ एक मामलों में जहां पर आप असुविधा महसूस करते हैं या एक हेजिटेशन महसूस करते हैं, अगर आप थोड़ा सा फोकस करते हैं तो उसमें आपका कॉन्फिडेंस आप बढ़ा हुआ महसूस करेंगे, जिसे इस्तेमाल चाहें तो कर सकते हैं। 14 जुलाई का दिन भाग्यकारी परिवर्तन लाएगा। तो ये परिवर्तन दो तरीके से अपीयर होंगे। सबसे पहला, कुछ छोटे मोटे परिवर्तन होंगे या अपॉर्चुनिटीज़ होंगी जो आपके सम्मुख आएंगी और आप उसमें पॉजिटिव नेगेटिव कैसे भी रहें उसका बेनिफिट ही आपको मिलेगा। दूसरा, आपकी योजनाओं के अकॉर्डिंग चीज़ों का आपके पक्ष में मुड़ते चले जाना। बिना योजना के ये काम हो नहीं पाएगा, इसको याद रखिएगा। एक पॉजिटिव योजना की ज़रूरत है। भाग्य इस दिन आपको सहयोग देना चाहता है। 14 तारीख को, 14 जुलाई को भाग्य जब हमें सपोर्ट करना चाहता है और हमारे पास अगर योजना नहीं है या एक गलत योजना है अगर, योजना नहीं है, इसको इसको मैं एक आसान एग्जाम्पल से समझाता हूँ। आपको एक घर बनाना है, ठीक, प्लॉट है, लेकिन घर बनेगा क्या, यानी कि कैसे बनेगा, दीवार कहाँ होगी, दरवाज़ा कहाँ होगा, रूम कहाँ होगा, किचन कहाँ होगा, विंडो कहाँ होगा, कोई योजना नहीं। अब सोचिए फिर कैसा घर बनेगा बिना योजना के। फिर तो पता चला घर बन के खड़ा हो गया और मेन डोर ही नहीं बना, अब घुसिएगा कैसे? <laughs> तो योजना की ज़रूरत है। बिना योजना के 14 जुलाई आपके लिए डिज़ास्टर वाली सिचुएशन क्रिएट कर सकता है, क्योंकि बिना योजना के तो फिर पता नहीं क्या होगा ना, फिर अनार्की हो जाएगी। और इस अनार्की सिचुएशन से बचने के लिए योजना बनाइए। अगर पहले से है तो उस पर काम करिए, नहीं है तो बना लीजिए। ये दिन वैसे आपको 100% सपोर्ट करेगा आपके जीवन के सभी क्षेत्रों में। तो तुला राशि, ये था आपका राशिफल 8 से 14 जुलाई तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। बाय बाय। हेलो वृश्चिक राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। वृश्चिक यानी स्कॉर्पियोस, आपके लिए 8 जुलाई का दिन काफ़ी अच्छा दिन रहेगा। कुछ एक बाधाओं वाली सिचुएशन से ओवरकम करके स्मूथ सिचुएशन में एंटर करने के लिए इस दिन को इस्तेमाल करिए। यानी कोई चैलेंजिंग सिचुएशन है तो उसे इस दिन मैनेज कर सकते हैं बढ़िया तरीके से। इसके अलावा आप अपने टारगेट्स को अचीव कर पाएंगे। सोशल इमेज आपकी पहले से इम्प्रूव होगी, अपने विरोधियों से अच्छे से निपट पाएंगे और ऑन द ट्रैक बिल्कुल सही दिशा में आगे बढ़ेंगे। Relation, education, social image, business, property, job, सभी मामलों में ये दिन 80% का सपोर्ट दे रहा है। 9 जुलाई एक परिवर्तन को दिखाता है, परिवर्तन, लेकिन ये परिवर्तन आपके जीवन में एक नए अध्याय के जुड़ने जैसा है। पुराना कुछ खत्म नहीं हो रहा, बस एक चैप्टर और जुड़ रहा है। ये परिवर्तन आपको <clears throat> नई अपॉर्चुनिटीज़ देगा जो 9 तारीख से आपको मिलेंगी, और इन नई अपॉर्चुनिटीज़ में आप अपनी सोशल, पर्सनल, प्रोफेशनल लाइफ को इन्हेंस और इवेलुएट कर सकते हैं जितना चाहें। शिक्षा के क्षेत्र में ये दिन आपको 100% से भी अधिक सपोर्ट करता है, लेकिन यहाँ जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा आपको ज़रूरत है वो है सेल्फ अवेयरनेस की। अगर आप सेल्फ अवेयर नहीं हैं तो अपॉर्चुनिटीज़ भी मिस हो जाएंगी, इसलिए खुद पर ध्यान देने की आवश्यकता है। 100% का सपोर्ट लाइफ के सभी एस्पेक्ट्स पर बना है। 10 तारीख अच्छा दिन नहीं है, इसलिए 10 तारीख को आपको चाहिए कि लीगल मामलों से दूर रहें, रुपए पैसे के बड़े लेन देन के मामलों से दूर रहें, किसी को प्रॉमिस ना करें और दूसरों पर भरोसा नहीं करें। इस दिन आपको नुकसान पहुंचाया जा सकता है, धोखा दिया जा सकता है, आपका अनर्गल फ़ायदा उठाकर आपको डोमिनेट किया जा सकता है, आपकी इंसल्ट की जा सकती है। तो उन जगहों पर जहां आपको निमंत्रण नहीं है मत जाइए। उन लोगों से जिनसे अभी मिलने की आवश्यकता नहीं, आओ चलो उनके घर चलते मुलाकात कर लेते, बहुत दिन हो गया, अवॉइड कर दीजिए। इस दिन अवॉइड करिए, 10 तारीख को अवॉइड करिए, 11 को चले जाइए। 11 अच्छा दिन है, कार्ड निकाल लिया 11 का। 10 तारीख बढ़िया दिन नहीं है, इसलिए अपने आप को शांत रखना है। और कुछ एक ऐसी सिचुएशन, एक पॉजिटिविटी है, कुछ एक ऐसी सिचुएशन जो पिछले काफ़ी टाइम से आपके दिमाग को मथ रही थी, आप चाहते थे ये क्लोज हो जाए, वो क्लोज हो जाए, इसकी पॉसिबिलिटी बनी है। इसके अलावा कोई पॉजिटिविटी नहीं है। और जो आपके आगे के लिए आ रहा वो ये है कि सिचुएशन डार्क है लेकिन लाइट आ ज़रूर रही है और समय पर आ जाएगी। बस आपको उस डार्क सिचुएशन के जाने का वेट करना होगा। तो धैर्य रखें, इत्मीनान रखें। इस दिन आपके लाइफ के सभी एस्पेक्ट्स पर इस दिन का सपोर्ट शून्य है, ज़ीरो है। 11 जुलाई वापस चीज़ों को यू टर्न कर देगा, एकदम रिवाइव कर देगा, पलट देगा। और इस दिन आप सिचुएशन को अकॉर्डिंगली मैनेज करते चले जाएंगे जो 10 तारीख को डैमेज हुई थी, पहला तो वो, दूसरा अपने कार्य क्षेत्र में, अपने जो भी व्यवसाय है, जॉब है, उसमें अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। परिवार में चीज़ें सही चलेंगी, स्वास्थ्य में लाभ के संयोग हैं। हाँ, एक चीज़ है जहां आपको ध्यान रखना चाहिए, वो है कि अनायास धन के खर्च होने की पॉसिबिलिटी बनी है, उस पर आपको नियंत्रण लगाने की ज़रूरत है। बाकी जीवन के सभी क्षेत्र, relation, education, profession, job, property, सभी मामलों में ये दिन 100% सपोर्ट दे रहा है। 12 जुलाई का दिन भी बढ़िया है। इस दिन आप कहीं निमंत्रण में जा सकते हैं। आपके द्वारा किए गए कार्यों में आपको काफ़ी हद तक सफलता मिले, इसकी पॉसिबिलिटी है। परिवार के सदस्यों का सहयोग बना रहेगा। ऑफिस में टीम वर्क अच्छा हो, इसकी संभावना है। अगर आप विवाह योग्य हैं तो आपकी विवाह से संबंधित मामलों पर पॉजिटिव चर्चाएं चल सकती हैं। किसी एक्सपेक्टेड काम में सफलता मिलने के पूरे संयोग हैं। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में 60% से लेकर 100% तक के सपोर्ट सिस्टम बने हैं। थर्टीन्थ जुलाई का जो दिन है ये कहता है एक नए कार्य की शुरुआत कर सकते हैं या उसकी प्लानिंग कर सकते हैं। दोनों आपके लिए पॉजिटिव है, नेगेटिव बिल्कुल नहीं। आने वाले समय में ईश्वरीय शक्तियों का सहयोग मिल जाएगा। प्रेजेंट में जो कर रहे हैं, एक तो ये नया हो गया, दूसरा प्रेजेंट में जो कर रहे हैं उसमें आप आगे बढ़ें, उसमें भी आपके लिए ये दिन फ्रूटफुल सिचुएशन लेकर आता है। आप परिस्थितियों को, लोगों को अच्छे से मैनेज कर पाएंगे, हैंडल कर पाएंगे और अपने आप को सही लक्ष्य की ओर केंद्रित करने में कामयाब रहेंगे। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन 90% का सपोर्ट दे रहा है। फोर्टीन्थ जुलाई का दिन कहता है कि मन आपका थोड़ा सा मस्त मौला जैसा हो सकता है, जहां पर आप अपनी उधेड़बुन में रहें और दूसरों की बातों पर ध्यान न दें। आपको चाहिए उनकी बातों को सुनें, ध्यान दें, मानना न मानना बाद की बात है, उसे बाद में देखिएगा। इसके अलावा ये दिन आपको इस तरह से प्रेरित करता है कि आप ईश्वर की कृपा अनुकंपा से अपने कार्यों में आने वाली प्रॉब्लम्स को मैनेज करते हुए सफलता की ओर कदम दर कदम आगे बढ़ते जाएंगे। बस आपको स्वयं पर कॉन्फिडेंस रखना है और ईश्वर पर भरोसा बनाए रखना है। Relation, education, social image, business, property, job, सभी मामलों में ये दिन 100% सपोर्ट कर रहा है। तो वृश्चिक राशि, ये था आपका राशिफल 8 से 14 जुलाई तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। बाय बाय। हेलो धनुराशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। धनुराशि आपके लिए 8 जुलाई का जो दिन है बहुत सॉफ्ट तरीके से बीतने वाला है, इसलिए कोशिश करिए कि जो आपके डेली रूटीन वर्क्स हैं उसी पर बने रहें, किसी नए काम में इन्वॉल्व होने की ज़रूरत नहीं है। अगर कुछ करना चाहते हैं नया तो उसके लिए थोड़ी प्लानिंग करें, ये दिन प्लानिंग में काम करेगा। और आप अगर कोई प्लानिंग पहले से है तो उस प्लानिंग के ऊपर फिर से एक बार रिसर्च करें और चीज़ों को और बेटर वे में कर लें। ये दिन अच्छा है, बढ़िया है, आपको संतुष्ट रखेगा, आपके कई सारे कार्य होते जाएंगे और सिचुएशन फ्लो वाइज आपके फेवर में बनी रहेगी। 100% का सपोर्ट लाइफ के सभी एस्पेक्ट्स पर बना है। 9 जुलाई कहता है कि आपका भाग्य आपको एक डिफरेंट वे में सपोर्ट करेगा। हमारा भाग्य हमें दो तरह से सपोर्ट करता है। पहला, आगे धकेल देता है। अब जो लोग नए जुड़े हैं मुझसे, जब भाग्य आगे धकेल देता है तो बड़ी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि आगे खाई है या ऊंचाई है पता नहीं है ना, आगे रास्ता है या ब्लॉक है वो तो पता नहीं भाग्य को, वो बस धक्का मारता है। अगर रास्ता नहीं है तो पिस जाएंगे, खाई है तो गिर जाएंगे, और अगर बढ़िया हाईवे बना हुआ है तो निकलते चले जाएंगे। इसी वजह से कुछ लोगों का जब भाग्योदय होता है तो तरक्की करते हैं, कुछ लोगों का भाग्योदय भाग्योदय होता है तो जीवन नाश हो जाता है, गड़बड़ भी हो जाती है। लेकिन जो दूसरा तरीका है भाग्य का सपोर्ट करने का, वो ये है कि आप चाहे जैसे रहें वो आपको पॉजिटिव ही देता चला जाएगा, और कुछ छोटे टर्म्स के लिए पॉजिटिविटी में चीज़ें आपको गिफ्ट की तरह मिलती चली जाएंगी और उसके बाद में वो सिचुएशन ख़त्म। तो वो वाली सिचुएशन आपके लिए 9 तारीख को आ रही है, जब पॉजिटिविटी में चीज़ें आपको फेवर करती चली जाएं और उस फेवर का आप जैसा चाहें फ़ायदा उठाएं तो वो लंबा चलेगा, नहीं उठाएंगे तो एक दिन में बस वो फेवर होकर ख़त्म। इसके अलावा आपके जीवन में चीज़ों को बैलेंस करने के लिए ये दिन सबसे इम्पोर्टेंस रखता है और डिवाइनली चीज़ें ऑटो सेट होती चली जाएंगी, इसका लाभ उठाइए। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन सभी मामलों में ये दिन भी आपको 80 से 100% का सपोर्ट दे रहा है। 10 तारीख कहता है कि आप थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं, काम के बोझ को लेकर के दुखी हो सकते हैं।
ये दुख आपने स्वयं अपने जीवन में बना लिया होगा, क्योंकि कुछ ऐसी भी चीज़ें आपके रिस्पॉन्सिबिलिटी के क्राइटेरिया में होंगी जिनका वास्तव में आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी से कोई लेना देना नहीं है, तो उन्हें थोड़ा काटिए, हटाइए। इन चीज़ों के अलावा थोड़ा वेट करिए, इंतज़ार करिए। कई बार ऐसा होता है कि कोई काम है, जैसे कई बार ऑफिसेस में होता है, बॉस ने मीटिंग बुलाई, फला काम है, कौन करेगा, और एक बंदा कहता है हाँ सब देख लेंगे। भाई पहले ये देखो ना कि तुम्हारे पास कितना काम है। बॉस ने तुम्हारी ओर देखा तो तुम्हें हाँ नहीं करना है, रुकना है, ठीक है। क्योंकि आपने अगर ऑफिस में उस काम के लिए स्वतः हाँ कर दी तो आपकी इमेज नहीं बनने वाली। उस उस मोमेंट में बन जाएगी लेकिन लॉन्ग टर्म नहीं बनेगी। अगर कुछ गड़बड़ हो गया तो लॉन्ग टर्म में बॉस आपको सुना भी देगा कि तुम तो बड़े आगे आ गए थे, अब क्या हो गया। उसे आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी देने दीजिए, क्योंकि जब वो रिस्पॉन्सिबिलिटी देता है तो उसे याद रहता है कि मैंने फला को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है और अब आपने कुछ अच्छा प्रदर्शन किया तो अप्रिसिएशन मिलती है। इसलिए चुप रहना चाहिए। अदरवाइज ये अच्छा दिन है, बुरा नहीं है। तो अपनी एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को थोड़ा थोड़ा डाउन करिए, कम करिए, पल्ला झाड़िए, हटिए, कोशिश करिए। इसके अलावा नई योजनाएं बनाइए, आगे भविष्य में क्या कैसे करना उस पर काम करिए। आपकी सोशल और फैमिली लाइफ में इम्प्रूवमेंट हो जाएगी, आपकी पकड़ परिवार पर और समाज पर अच्छी बनेगी, यानी आपकी वैल्यू हो सकती है, आपके यश में वृद्धि हो सकती है और आप किसी एक कार्य को पूरा करने की दिशा में किए गए प्रयासों में 100% सफल होंगे, क्योंकि ये दिन 100% का सपोर्ट बनाता है लाइफ के सभी एस्पेक्ट्स पर। 11 तारीख कहता है ईश्वर की कृपा आप पर इस तरह बनेगी जिससे आप चाहें तो सिचुएशन को मैनिपुलेट कर सकते हैं, चाहें तो लोगों को कर सकते हैं, चाहें तो सिचुएशन के अंदर होता है ना, एक सिचुएशन में दूसरी सिचुएशन इनबिल्ट होती है, तो सिचुएशन में सिचुएशन जो इनबिल्ट है उसको भी मैनिपुलेट कर सकते हैं, चाहे तो स्वयं को मैनिपुलेट करके अपनी आदतों को सुधार या अपनी पर्सनैलिटी में निखार ला सकते हैं। ये दिन आपको 100% का सपोर्ट देगा आपके जीवन के सभी एस्पेक्ट में। जो काम आप करना चाहें करें, नए कार्यों को शुरू करने के लिए भी बढ़िया दिन है। 12 तारीख कहता है कि दुविधाजनक स्थिति का सामना हो सकता है और इस दुविधा से निकलने के लिए सत्य, न्याय, निष्ठा का साथ दीजिए और आपकी दुविधा खत्म। जब आप इस तरह से आगे बढ़ेंगे तो छोटी मोटी बाधाएं आपको आ सकती हैं। सत्य के मार्ग में हमेशा बाधा आती, झूठ के मार्ग में नहीं आती, ठीक। उन बाधाओं से निपटिए, सामना करिए। उस सामना करने से फ़ायदा ये होगा कि आपकी अपनी पावर और इम्प्रूव और इन्हेंस होगी और आपको अपनी नई क्षमताओं का पता चल जाएगा, जिससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल डबल अप हो जाएगा। जब वो डबल अप हो जाएगा तो उसका बेनिफिट ये मिलेगा कि सोशल इमेज आपकी इम्प्रूव होगी और लोग आपकी और ज़्यादा रिस्पेक्ट करेंगे। ये दिन आपको अच्छा और सिचुएशन को आपके पक्ष में रखने में मदद करेगा।
Relation, education, social image सभी मामलों में ये दिन 70 परसेंट से ऊपर का सपोर्ट दे रहा है। थर्टीन्थ जुलाई का दिन कहता है ट्रायंगुलर सिचुएशंस आपके फेवर में रहेंगी। एक तरीके से ये सेलिब्रेशन का भी दिन है। इस दिन आप अपनी किसी उपलब्धि को सेलिब्रेट कर पाएंगे या सिचुएशनली दो चार लोग जब आपसे मिलें तो उस मुलाकात को सेलिब्रेट कर पाएंगे। इसके अलावा परिवार में अच्छा और सौहार्दपूर्ण वातावरण बना रहेगा। अगर आप कुछ फ्रूटफुल करने की कोशिश करना चाहते हैं तो उसमें ये दिन पूरा सपोर्ट करेगा। हालांकि इमोशन का फैक्टर इस दिन हाई रहेगा, इसलिए ना इमोशनल होकर निर्णय लीजिए, ना इमोशनल होकर कोई प्रॉमिस करिए। बस इतना याद रखिएगा। बाकी चीज़ें ठीक अच्छी। संबंधों, प्रेम संबंधों, संबंधों मतलब पारिवारिक और मित्रवत प्रेम संबंध तो हो ही गए, इन दोनों के लिए ये दिन सुपर्ब है, बहुत बढ़िया। बाकी लाइफ के सभी एस्पेक्ट्स के लिए 70 परसेंट प्लस पॉजिटिव सपोर्ट बना है। चौदह जुलाई का दिन कहता है मन अधीर हो जाएगा कुछ करने के लिए या पाने के लिए, और जैसे मन अधीर होता है, अगर हमें कहीं जाना है तो हम बड़ी जल्दी भागते हैं, तो वो नहीं करना आपको। इत्मीनान से रहिए, स्टेप बाय स्टेप चलिए और चीज़ें आपके पक्ष में मुड़ते हुए देखते चले जाइए। जल्दबाजी इस दिन आपको नुकसान पहुंचा सकती है, लेकिन वो जल्दबाजी से बचने के लिए आपको अपने आप को, अपने मन को थोड़ा शांत रखना होगा। जितना ज़्यादा मन को आप अपने शांत रखेंगे उतना सही और सधे हुए कदमों से कार्य करके सफलता अर्जित कर पाएंगे। आप आने वाले समय को प्लान कर पाएंगे, अकॉर्डिंगली चीज़ें मूव होती चली जाएंगी और आपके लिए ये दिन बहुत ही फेवर करने वाला रहेगा। Relation, education, social image, business, job, property सभी मामलों में ये दिन 80 प्रतिशत का सपोर्ट कर रहा है। तो धनु राशि, ये था आपका राशिफल 8 से 14 जुलाई तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। बाय बाय। हेलो मकर राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। मकर राशि आपके लिए 8 जुलाई का दिन जिस कार्य को करना चाहते हैं दिल से, उसमें सचमुच इन्वॉल्व होकर आगे बढ़ने और सफलता अर्जित करने का है। ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बनी है। आप अपनी क्षमता पर, अपने आप पर बिल्कुल डाउट ना करें। वैसे डाउट होगा भी नहीं इस दिन, तो चीज़ें आपके पक्ष में हैं। लेकिन अगर कोई आपको कुछ समझाता है तो उसकी बात ज़रा सुन लीजिए, सुनने में कोई बुराई नहीं, मानना ना मानना बात की बात है। इसके अलावा यात्रा पर जाने के लिए अच्छा दिन है, धार्मिक यात्रा पर जाने के लिए अच्छा दिन है, तीर्थ यात्रा पर जाने के लिए अच्छा दिन है। और अपने अंदर की कुछ क्वालिटीज़ को अगर आप इन्हेंस करने के लिए कोई भी काम करना चाहते हैं तो उसके लिए ये बढ़िया दिन है। ये दिन आपको 100 परसेंट का सपोर्ट देता है आपके जीवन के सभी क्षेत्रों में। 9 तारीख अच्छा दिन नहीं है, इसलिए शांत रहें, इत्मीनान रखें। घबराहट में आकर कोई सिचुएशन ऐसी होती जहां आप घबरा जाएं तो फिर घबराहट में आकर कोई भी निर्णय नहीं लेना है, उधार तो बिल्कुल भी नहीं लेना है 9 तारीख को।
लोग आपको धोखा दे सकते हैं। यहाँ मैंने लोग कहा, यानी एक से ज़्यादा लोग हो सकते हैं, इसलिए थोड़ा सावधान रहें। अब इसका ये मतलब नहीं आप हर एक पर शक करते घूमें, इससे बचेंगे कैसे? अपना काम खुद करिए, ज़रा दूसरों पर भरोसा कम करिए, लीगल मामलों से दूर रहें, पैसों के रुपए पैसे के बहुत बड़े लंबे लेन देन से भी थोड़ा दूर रहेंगे तो अच्छा रहेगा। ये दिन आपको एक सिचुएशन में कोलैप्स करने की कोशिश कर सकता है, उससे बचने के लिए आपको बस न्यूट्रली बने रहना है। किसी नए काम को ना शुरू करें, रूटीन वर्क में बने रहें और जानें कि ये दिन थोड़ा डार्क शेड है, लेकिन आने वाली सुबह का संकेत भी देता है। जीरो सपोर्ट है इस दिन, शून्य, कोई सपोर्ट नहीं है। दस तारीख वापस चीज़ों को न सिर्फ ठीक कर देगा बल्कि फॉर्चुनेट कर देगा। आपके जीवन में सिचुएशन जो एक दिन पहले थोड़ी डगमगाई या इम्बैलेंस हुई वो ऑटो बैलेंस हो जाएगी। उस बैलेंस सिचुएशन में आप और इम्प्रूवमेंट चाहते हैं <clears throat> और बैलेंस करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। इस दिन आपके लिए भाग्य एक अलग दिशा से मूव करेगा, जिसकी वजह से भाग्यकारी परिवर्तन आपके पक्ष में होंगे, जिनका आप चाहें या ना चाहें आपके फेवर में आना 100% श्योर है। इस वजह से अगर आप थोड़ी अवेयरनेस दिखाते हैं तो इसका उत्तरोत्तर लाभ उठा पाएंगे। ये दिन आपको 80 से 100% का सपोर्ट देगा, 180 से 100% का सपोर्ट देगा जीवन के सभी क्षेत्रों में। 11 जुलाई का दिन बताता है कि मन थोड़ा सा रूड हो जाएगा। इस रूडनेस की वजह से आप दूसरों के परवाह नहीं करेंगे और दूसरों की फीलिंग की तो कतई परवाह नहीं करेंगे। इन सारी चीज़ों को ना रिफ्लेक्ट नहीं करना, दिखाना नहीं है, लोगों को ना पता चले। थोड़ा स्माइली फेस बने रहिए, मन में चाहे कितनी भी कड़वाहट बनी रहे, थोड़ा स्माइली फेस बने रहिए। इस दिन आप दूसरों को अगर स्माइली फेस हैं, अगर आप शांत हैं, तो फिर बढ़िया तरीके से मैनिपुलेट कर पाएंगे या प्रभावित कर पाएंगे आपका काम निकालने के लिए। और इस दिन चीज़ें आपके पक्ष में हैं, 100% ये आपको सपोर्ट करेगा, लेकिन एक समस्या है, उसे समझ लें और वो समस्या सिर्फ आप सुलझा पाएंगे, कोई और नहीं कर सकता। समस्या क्या है? इस दिन आपको पता होगा मुझे क्या करना है, कैसे करना है, कितना करना है, कब करना है, बट करेंगे नहीं। अब ये तो फिर अब आप ही के ऊपर है ना, फिर खुद करिए तो चीज़ें ठीक हो जाएंगी। वही वाला मामला आ गया, करोगे तो होगा। 12 जुलाई, 12 जुलाई का दिन कहता है द्विपक्षीय मामले टू वे आपके फेवर में रहेंगे, ईश्वर का सहयोग आपके लिए रहेगा, लेकिन आपके द्विपक्षीय मामले में तीसरे की अगर भूमिका को आपने आने दिया तब गड़बड़ हो जाएगी। आप पति पत्नी हैं, प्रेमी प्रेमिका हैं, बिजनेस पार्टनर हैं, मित्र हैं, सखी सखा हैं, आपके बीच में तीसरे को मत लाइए, तीसरों की एडवाइस मत दीजिए। कोई आपको आपके बीच में ज्ञान दे उसको बोले शट अप, चुप रहिए, हम आपस में देख लेंगे, ध्यान रखिएगा।
इसके अलावा इस दिन, ये बस एक नेगेटिविटी थी <clears throat> इसके अलावा इस दिन कोई नेगेटिविटी नहीं, पूरा दिन पॉजिटिव, अच्छा, फेवर में आपके है और आप एक दूसरे का बढ़िया ख्याल रख पाएंगे। इमोशनल मामलों में ये दिन बहुत स्ट्रांग है और इस स्ट्रांगनेस की वजह से आपको ध्यान रखना है कि इमोशनल डिसीजन और प्रॉमिस दोनों नहीं करना है। बाकी ये दिन आपको 80% का सपोर्ट करता है लाइफ के सभी एस्पेक्ट्स में। थर्टीन्थ जुलाई का जो दिन है ये कहता है आप सिचुएशन अगर आई तो साइमल्टेनियसली दो मामलों को मैनेज करने में कामयाब हो जाएंगे, अगर आई तो, और नहीं आती अगर ऐसी सिचुएशन जहां दो मामले मैनेज करने हैं तो आप किसी एक और सिचुएशन को अपने दिमाग में मैनेज करते रहेंगे। जैसे मान लीजिए आप कोई जॉब करते हैं तो आपके दिमाग में कोई साइड हसल आ सकता है कि मुझे फला काम करना चाहिए साइड बाय साइड। बिजनेस करते हैं, बिजनेस में साइड में और क्या एड ऑन करें, इस पर माइंडसेट आ सकता है। तो कुछ भी ऐसा हो सकता है। और अगर ये चीज़ें नहीं होती या आप इसे इंटेंशनली करना चाहते हैं कि भाई मुझे एक साइड बिजनेस बनाना है, इसके बारे में मुझे सोचना है, तो ठीक है, तेरह तारीख थर्टीन्थ जुलाई प्लान बनाना शुरू करिए और इस प्लान पर आगे काम करिए, सक्सेस आपको मिलेगी। इस दिन इस बात को ध्यान भी रखना है कि जो चीज़ें आपकी हाथ से छूट गई हैं, कहते हैं ना रेत हाथ से सरक जाता है, तो जो रेत निकल गया हाथ से तो उसको नहीं पकड़ सकते दोबारा, फिर उठाना पड़ेगा ज़मीन से, तो वो अलग हो गया। दैट मीन्स कि जो गया वो गया, तो जो गया वो गया, नए पर फोकस करिए, वर्तमान पर फोकस करिए, पास्ट पे मत करिए। ये दिन आपको आपके जीवन के सभी क्षेत्रों में 80% का सपोर्ट, हाँ जी बारह तेरह दोनों यानी थर्टीन्थ जुलाई भी 80% का ही सपोर्ट दे रहा है। फोर्टीन्थ जुलाई फिर से टावर का कार्ड अच्छा दिन नहीं है और 14 के बाद 15 जुलाई वापस चीज़ों को रिवाइव कर ले जाएगा। इसलिए 14 जुलाई को भी आपको पैनिक नहीं होना, पैनिक होकर डिसीजन नहीं लेना। एक ऐसी स्थिति का सामना कर सकते हैं जहां आपकी कुछ कार्य योजना या कार्य योजनाएं धरी की धरी रह जाएं, चीज़ें आपके अगेंस्ट चली जाएं, लोग आपका विरोध करें, सिचुएशन आपके पक्ष में ना हो और आपको लगे कि भगवान मुझे किसी गलती की सज़ा दे रहे हैं, तो ठीक है, यही सही, ईश्वर की शरण में रहिए, उनसे कहिए प्रभु आप जो दे रहे हैं सब स्वीकार, स्वीकारोक्ति की भावना, ठीक है। जब स्वीकारोक्ति की भावना आती है तब ईश्वर का सहयोग आपके साथ कनेक्ट हो जाता है। अब जब आप स्वीकार करते हैं तो चीज़ें वहीं से मूव होनी शुरू हो जाएंगी। स्वीकार करना है, एक्सेप्ट करना है, ठीक है ईश्वर आप जो दे रहे हैं, अच्छा वाला भी बुरा वाला भी सब मुझे स्वीकार है, क्योंकि हम तो स्वीकार ही करेंगे भी, आपकी दुनिया में रहते हैं तो आप जो दें, अच्छा दे तो बुरा दे तो, कहते हैं ना जही विधि राखें Ram. अब जही विधि में कभी वो हमें दुख भी दे सकते हैं, कभी सुख भी दे सकते हैं। तो वो उनके ऊपर डिपेंड करता है हम इसमें क्या करें, we are just a puppets. तो ऐसा फील करेंगे तो चीज़ें वहीं से घूम जाएंगी और पॉजिटिव होती चली जाएंगी। आने वाले समय में थोड़ा सा उस चीज़ को सुधारने का मौका मिल जाएगा। और हाँ, अगर कोई गिल्ट बनती है कि मेरी गलती पास्ट में थी फलाना, उसकी वजह से मुझे ये दिन देखना पड़ रहा है, तो अपनी गलती को एडमिट कर लीजिए और भविष्य में वो ना दोहराएं, इसका ध्यान रखिए। किसी नए कार्य योजना में ना शामिल हों, किसी नए काम को ना शुरू करें, पुराने कार्य में लगे रहें, वही आपके लिए बेहतर रहेगा। ये दिन आपको शून्य यानी जीरो सपोर्ट देगा लाइफ के सभी एस्पेक्ट्स पर। तो मकर राशि, यह था आपका राशिफल 8 से 14 जुलाई तक का राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो कुंभ राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। कुंभ राशि आपके लिए 8 जुलाई का जो दिन है अच्छा है, खुशियों से भरा रहेगा, पारिवारिक सुविधा और प्रसन्नता का दिन रहेगा, स्वास्थ्य लाभ होगा, धन के मामले में पॉजिटिव है लेकिन खर्चा बढ़ सकता है, इसकी भी संभावना है। सिचुएशन आपके पूरी तरह नियंत्रण में रहेंगी। आप अपने परिवार, मित्रों या अपने जो भी आपके दिल के करीब है उनके साथ एक अच्छा और क्वालिटी समय बिताएंगे। तो ओवरऑल रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में यह दिन 100% का सपोर्ट करेगा। 9 जुलाई का दिन बताता है कि आप किसी एक ऐसी दिशा की ओर बढ़ना शुरू कर सकते हैं जहां आपको चुनाव करना पड़े कि ये या वो। नैतिकता का साथ दीजिए, सत्य का साथ दीजिए, असत्य का साथ मत दीजिए, आपका चुनाव बिल्कुल सही उतरेगा। और इस दिन आप कोई ऐसा मामला पड़ सकता है जहां मन आपका उद्वेलित हो जाए, डिस्टर्ब हो जाए। उस सिचुएशन में फिर नैतिकतापूर्ण सोचिए कि मुझे क्या करना चाहिए, क्या सोचना चाहिए। नैतिकता का दामन नहीं छोड़ना है, एथिक्स का, मोरल्स का दामन नहीं छोड़ना। अगर ये करते हैं तो सारी चीज़ें वापस घूम घूम के पॉजिटिव हो जाएगी। इस दिन यात्रा के योग बने हैं। अगर आप कहीं जाना चाहते हैं तो 9 तारीख को जा सकते हैं, बढ़िया रहेगा, फ्रूटफुल रहेगा। यात्रा व्यापारिक, धार्मिक, मनोरंजन वाली, यानी कि एक छुट्टी वाली यात्रा कोई भी हो, बढ़िया रहेगा। इस दिन आप जिस कार्य को हाथ में लेंगे उसमें सफलता सुनिश्चित रहेगी। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन 70% का सपोर्ट कर रहा है। 10 जुलाई का दिन कहता है थोड़ा आक्रामक रुख हो जाएगा, दूसरे की परवाह कम करेंगे, खासकर उनकी जिनसे आपके दिल का नाता है। तो पति पत्नी के बीच, प्रेमी प्रेमिका के बीच झगड़ा होने की संभावना बहुत है। इस झगड़े को बचाने के लिए आप जरा आर्गुमेंट अपने प्रिय से ना करें तो अच्छा रहेगा। अगर आप आर्गुमेंट करेंगे तो चीज़ें गड़बड़ रहेंगी, तो इसलिए प्रेम संबंधों में ये समस्या होगी। इसके अलावा आपको इस बात की चिंता नहीं करनी है कि दूसरों का क्या होगा क्या नहीं होगा, अपनी चिंता करिए और अपने लक्ष्य पर बने रहिए, अपने काम को करिए, दूसरों को छोड़ दीजिए। इस दिन दूसरों को अगर नहीं छोड़ेंगे तो अपना लक्ष्य साध नहीं पाएंगे, अगर अपना लक्ष्य साधेंगे तो दूसरे छूटेंगे। इसलिए सीधा एडमिट कर लीजिए कि भाई मुझे दूसरों पे ध्यान नहीं देना, मुझे मेरा काम करना है, और अपना काम करिए, आगे निकलते चले जाइए और सफलता 100% आपकी रखी हुई है। रिलेशन का मैंने बता दिया है, एजुकेशन, सोशल इमेज और लाइफ के बाकी अदर एस्पेक्ट्स में ये दिन सपोर्ट सिस्टम 80% तक बना के रखेगा आपके पक्ष में। 11 तारीख कहता है कि सिचुएशन में उलझ जाएंगे और ऐसा लगता है कि आप अपने आप को एक बंधन में महसूस करेंगे जहां अटका हुआ फील करेंगे। इसे हम और इजी भाषा में कहें तो एक फैले हुए रायते के बीच में आप फंस जाएंगे। रायता फैलाने का काम आपने किया होगा, इस वजह से उसे समेटने का काम आपको करना होगा। अगर आप समेटेंगे तो वो सिमट भी जाएगा। प्रॉब्लम में आए इसकी पॉसिबिलिटी इस दिन 80% है 11 तारीख को। प्रॉब्लम आपकी वजह से हो इसकी पॉसिबिलिटी 100% है। प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपके पास हो इसकी पॉसिबिलिटी 100% है। प्रॉब्लम बिल, प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बिल्कुल बगल में हो इसकी संभावना 90% है। तो बस चीज़ों को मैनेज करिए और अपने फेवर में मोड़िए। 12 जुलाई का दिन कुंभ राशि बताता है कि कुछ एक ऐसी सिचुएशन बन सकती है जहां आपको लगे कि भाई मुझे इस सिचुएशन में नहीं होना है, कोई भी पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी ऐसा लगे तो हट जाइए। इस बात की परवाह मत करिए कि आपके ईगो पर उसका क्या प्रभाव पड़ेगा। अपने ईगो की चिंता मत करिए। अगर कुछ डैमेज होता है तो आगे कवर अप हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप किसी कार्य में संलग्न हैं तो परिस्थितियां या कुछ विशेष लोग व्यवधान उत्पन्न करने की कोशिश कर सकते हैं। ये विशेष लोग आपके शत्रु वर्ग हैं। आप अगर पीछे हट गए, आपने हार मान ली तो फिर चैप्टर क्लोज, ख़त्म। और अगर आप पीछे नहीं हटे तो अंततः जीत आपकी होगी, कोई कुछ भी जोर लगा ले जाए। ये दिन आपको 50% पॉजिटिव और 50% नेगेटिव सपोर्ट करेगा। लेकिन ये जो 50-50 है इसमें समझिए तो रस्सी लगी हुई है। आप निगेटिव वाली रस्सी पकड़ के खींचे तो निगेटिव वाला ऊपर, पॉजिटिव वाली खींचे तो पॉजिटिव वाला ऊपर। अच्छा जी, थर्टीन्थ जुलाई का दिन ये दो प्रकार से डिफाइन होता है। पहला, आप क्रिएटिव माइंडसेट के रहेंगे, कुछ क्रिएटिव कार्य करना चाहते तो उसमें उत्तरोत्तर सफलता और मोटिवेशन दोनों मिल जाएगा। दूसरा, सिचुएशन को मैनेज करना आपके लिए आसान होगा। अगर कोई एक डिस्टर्बिंग सिचुएशन है, मैनेज करना चाहते हैं, हो जाएगा। कुछ डैमेज हुआ है, उस डैमेज को फिलअप करना चाहते हैं, वो भी हो जाएगा। एक सहयोग चाहते हैं, मिल जाएगा। एडवाइस चाहते हैं, वो भी मिल जाएगा।
सब कुछ आपको मिल जाएगा। ये दिन आपको 70 परसेंट का सपोर्ट करेगा जीवन के सभी क्षेत्रों में। फोर्टीन जुलाई कहता है मन अच्छा रहेगा, प्रसन्न रहेगा, परिवार को लेकर थोड़ा पॉजिटिव रहेगा, जिसकी वजह से आप अपने परिवार को प्रायोरिटी पर रखकर चलेंगे, जो कि अच्छी बात है। इसके अलावा अपने आर्थिक व्यापारिक मामलों या जॉब से रिलेटेड मामलों में किसी कार्य योजना में काम कर सकते हैं या किसी कार्य योजना को बना सकते हैं जिस पर आप भविष्य में काम करें और उसमें आपको सफलता मिलनी सुनिश्चित है। प्रकृति के प्रेमी रहेंगे, यानी प्राकृतिक हरियाली वगैरह आपको अच्छी लगेगी और इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय, किए गए कार्य आपको सफलता के शिखर पर ले जा सकते हैं, इसलिए अपने ऊपर भरोसा करिए। चौदह तारीख को बहुत पॉजिटिव दिन है और 100 परसेंट का सपोर्ट बना है आपके जीवन के सभी क्षेत्रों में। तो कुंभ राशि, यह था आपका राशिफल 8 से 14 जुलाई तक का राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. Hello mean राशि, आप सबका स्वागत है आपकी reading में। मीन राशि आपके लिए 8 जुलाई का जो दिन है बढ़िया रहेगा, अच्छा रहेगा। परिवार के साथ एक अच्छा समय बिताएंगे, खुशियां परिवार में व्याप्त रहेंगी। किसी समारोह या निमंत्रण में जाने की पॉसिबल चांसेस भी बन रहे हैं। विवाह योग्य उम्र आपकी है तो उस बारे में भी कुछ पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल सकता है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में हालांकि ये 60 परसेंट, लेकिन अकेला कोर 60 परसेंट पॉजिटिव सपोर्ट दे रहा है। 9 तारीख 8 तारीख की रिप्लिका जैसा दिखता है और इस दिन भी चीज़ें सेलिब्रेटिंग मोड में रहेंगी। शायद 8 तारीख की सेलिब्रेशन 9 तारीख तक चले। परिवार, मित्र, संबंधी, इन सभी के साथ एक अच्छा समय बिताएंगे और इस दिन आपका इमोशन काफ़ी ज़्यादा रहेगा, इसलिए सलाह दी जाती है कि इमोशनल होकर कोई डिसीजन ना लें। इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों में आपको सफलता मिलेगी, किसी प्रकार की रुकावट और बाधा का योग नहीं है। 70 परसेंट ये दिन भी आपको सपोर्ट करेगा। 10 तारीख एक सिचुएशनल पॉज लगाता है और वो सिचुएशनल पॉज चीज़ों को थोड़ा सा रोकती है, यानी गाड़ी में थोड़ा सा ब्रेक लगेगा, लेकिन ये टेम्परेरी है, फिर आपकी गाड़ी चल जाएगी। इस दिन आप किसी नए कार्य में ना इन्वॉल्व हों, योजना में परिवर्तन अचानक से इस दिन ना करें तो अच्छा रहेगा। ईश्वर के प्रति लॉयल बने रहें, आप अध्यात्म के प्रति अपनी चेतना को जगाए रखें और ज़रूरत है कि आप अध्यात्म के लिए कुछ कार्य करें, यानी कुछ आध्यात्मिक कर्मों में इन्वॉल्व हो जाएं। कुछ नहीं कर सकते तो एक धर्म ग्रंथ का पाठ कर लीजिए, एक चैप्टर पढ़ लीजिए, आधा चैप्टर पढ़ लीजिए, वो भी आपके काम आएगा। ये दिन न्यूट्रल है, इस वजह से न्यूट्रल नहीं, ये दिन इस तरह का है कि जो भौतिक जगत में सपोर्ट बिल्कुल भी नहीं करता, शून्य करता है, लेकिन आध्यात्मिक जगत में ये 100% का सपोर्ट दे रहा है। 11 जुलाई का दिन बताता है कि अगर 10 तारीख को कुछ सिचुएशन डाउन हो गई थी या डैमेज हुई थी तो वो सब रीहील हो जाएगी आपकी 11 तारीख को, और 11 तारीख को आप उस हीलिंग को एंजॉय नहीं कर पाएंगे क्योंकि सिचुएशन कवर अप हो रही होगी। इसलिए इस परिस्थिति में थोड़ा धैर्य रखने की आवश्यकता पड़ेगी। अगर कोई एक ऐसी सिचुएशन बनती है जहां आपको लगता है मुझे प्रेजेंट से निकल करके आगे बढ़ने की ज़रूरत है, जिसे हम मूव ऑन कहते हैं, वो करना है, तो उसके करने की फुल पॉसिबिलिटी इस दिन बनी है। आपको बस स्वयं में कॉन्फिडेंट होना पड़ेगा।
कोई भी व्यवधान आए आपको रोक नहीं पाएगा और आप अपने टारगेट की ओर फिर से आगे बढ़ने में कामयाब हो जाएंगे। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन 40% से लेकर के 80% का सपोर्ट दे रहा है। 12 जुलाई का दिन बताता है कि सोशल इमेज आपकी पहले से इम्प्रूव होगी, फैमिली इमेज में भी काफ़ी इम्प्रूवमेंट आएगी। आप अपने शत्रुओं से किसी भी प्रकार से नुकसान नहीं खाएं, इसकी पॉसिबिलिटी है। व्यापार, अर्थ या आपकी जॉब से रिलेटेड मैटर्स में ये दिन फ्रूटफुल रहेगा और आप चीज़ों को अपने पक्ष में लाने, अपना काम निकलवाने में कामयाब हो जाएंगे। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन 100% का सपोर्ट दे रहा है। थर्टीन्थ जुलाई बताता है कि एक स्ट्रगलिंग सिचुएशन का अचानक से सामना करना पड़ सकता है, जिससे आप ईजिली ओवरकम कर जाएंगे या जीत जाएंगे और आने वाले मार्ग में जो बाधाएं वगैरह हैं उनको निपटा ले जाने में कामयाब हो जाएंगे। इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों से न सिर्फ आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा बल्कि एक सीख मिलेगी जो आगे भविष्य में भी आपके काम आवे। इस दिन आप चीज़ों को एक अलग ढंग से देखने का नज़रिया प्राप्त कर सकते हैं, जिसकी वजह से चीज़ों को अलग ढंग से आकलन करके, अलग ढंग से उन पर अपनी सोच बनाकर, अलग ढंग से उस पर डिसीजन लेकर काम करके आप सक्सेस हासिल कर पाएंगे। तो ये दिन बहुत फ्रूटफुल आपके लिए रहने वाला है, इस्तेमाल करिए। 80% का सपोर्ट बना है जीवन के सभी क्षेत्रों में। 14 जुलाई का दिन बताता है कि पिछले कुछ समय में आपके जीवन में जो थोड़ी उथल-पुथल हुई वो वापस रीबैलेंस और रीअरेंज्ड हो जाएगी। सिचुएशन आपके पक्ष में रहेगा। ईश्वर की कृपा और शक्तियां आपको सहयोग देती रहेंगी और आप जिन कार्यों में अपने आप को संलग्न करते हैं उसमें ईश्वर की कृपा के तदनुरूप आप सफलताएं अर्जित करेंगे। आपको अपने ऊपर डाउट नहीं करना है, दूसरों को जज नहीं करना है, इसका ध्यान रखिएगा। बाकी रिलेशन, एजुकेशन, सोशल में सभी मामलों में ये दिन 100% का सपोर्ट कर रहा है। तो मीन राशि यथा आपका राशिफल 8 से 14 जुलाई तक का, और आप चूंकि राशि चक्र के आखिरी राशि हैं तो आपके साथ ये राशिफल आज यहीं पर समाप्त होता है। ये राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye.